हेलो बच्चों, वेलकम। आज अपन आपका जो मेजर टेस्ट सीरीज है उसका जो फर्स्ट पेपर है जो आज बच्चों कंप्लीट हुआ है उसको अपन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जय CLC, let's start. सो बेटा एग्जाम का जो पैटर्न है वो as per the JEE mains pattern रहेगा अपना, ठीक है। टोटल इसके सवाल अंदर अपने पास थर्टी क्वेश्चन हैं और थर्टी क्वेश्चन के अंदर अपने पास क्या बच्चों दो टाइप के सेक्शंस यहाँ पे हैं। सेक्शन ए में क्या है, टोटल अपने पास बीस सवाल हैं, ठीक है, इसमें आपके सिंगल ऑप्शंस करेक्ट हैं। उसके बाद सेक्शन जो अपना बी सेक्शन, उसमें क्या है बच्चों, टोटल दस सवाल हैं, उनमें से आपको एनी पांच को अटेम्प्ट करना है, ठीक है। सो अपन बच्चों पहले सेक्शन फर्स्ट को स्टार्ट करते हैं। तो रेट एफ एक्स, बेटा एफ एक्स अपने पास फंक्शन दिया गया है, ठीक है। If x is not equal to pi by two ऐसे डिफाइन है, and a square plus a plus one if x is not equal to pi by two, if a one a two are two values of a for which fx is continuous at x equals to pi by 2, then बेटा आपको इसका वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कि यदि बच्चों फंक्शन आपका कॉन्टिन्यूअस है तो उसके लिए क्या होना चाहिए बोलो, उसके लिए बेटा अपने पास क्या होगा, इस साइड से लिमिट और बेटा उस साइड से लिमिट, दोनों साइड से क्या होगा भाई, it has to be equal, दोनों साइड से आपका जो लिमिट बनेगा वो बच्चों बराबर होना चाहिए। तो यहां से क्या भाई, इस साइड से लिमिट क्या बनेगा, pi by cos pi by two zero, ये भी जीरो, तो इसका डीएल रूल लगा देंगे क्या, तो वहां से क्या बनेगा, माइनस का sine x upon minus one, और एक्स को पाई बाई टू रखा बेटा, तो यहां से क्या बन गया, ये बन गया वन, तो बेटा इट शुड बी वन, ये भी बेटा आपका वन के बराबर होना चाहिए। That means what, a square plus a plus one, it should be one, cancel out, तो ए वैल्यू will be zero और minus one. So two values of a are zero and minus one, two values of a will be zero and minus one. अब बेटा यहां से अपन क्या करेंगे, है ना, जीरो पे और माइनस वन पे कोट इनवर्स का आपको वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। तो यहां पे कोट इनवर्स ए वन, तो cot inverse minus one plus cot inverse zero, cot inverse minus one will be three pi by four, cot inverse zero will be pi by two, ठीक है। So if you add then answer will be five pi by four, option first will be correct, है ना। पहला बेटा इसका ऑप्शन बिल्कुल ठीक है आपका, ठीक है, first option will be correct. Next one, if theta angle, theta is angle between this line and the plane is such that sin theta is 1 by 3, then lambda equals। बहुत इजी प्रॉब्लम है, सिंपल डायरेक्टली क्या बच्चों आपका फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, राइट, ठीक है। सिंपल से है ना, वैल्यूज को पुट करना है and then we have to get the answers, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहां से क्या बेटा, your sine theta will be, आपको पता है कि लाइन और प्लेन के बीच में एंगल किस फॉर्म में होता है, साइन थीटा की फॉर्म में बच्चों बनता है। तो यहां से साइन थीटा क्या बनेगा, साइन थीटा बच्चों बनेगा two into minus one plus one into one plus two into root of lambda upon यहां पे two square plus two square plus one whole का under root, so three three into यहां से बेटा क्या बनेगा under root four plus one plus lambda and that is sine theta. बच्चों आपके पास यहाँ पे क्या दिया है वन बाई थ्री गिवन है ना, तो इसको सोल्व करने के बाद आपको बच्चों लेमडा मिलेगा फाइव बाई थ्री, है ना। If you solve it then we get lambda equals to five by three, ठीक है, डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड है, ठीक है, very easy problem. Next one, if fx equals to sin x 0 to x cos t dt plus 2 into integral 0 to x t dt and plus cos square x minus x square, ठीक है, then area bounded by x into fx and ordinate x बराबर 0 and x equals to 5 with x axis, ठीक है। तो बेटा इसका पहले डेरिवेटिव कीजिए आप, तो f dash x आपके पास यहां मिलेगा, इसका क्या मिलेगा बेटा sin x का cos x into integral 0 to x cos t dt plus sin x into cos x plus 2x, Leibniz rule लगा दें बेटा ना, Leibniz rule, plus 2 into cos x minus का sin x minus का 2x। देखो बेटा यहां से कैंसिल आउट, एक से बेटा ये पावर कैंसिल आउट, ठीक है ना। तो अपने पास यहाँ पे f dash x क्या रहा बेटा, f dash x अपने पास यहाँ रहा हुआ है cos x into zero to x cos t dt और माइनस का sin x into cos x, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे क्या देखो आप इंटीग्रेशन कर सकते हो बड़े आराम से, है ना, cos t का इंटीग्रेशन क्या आएगा sin t, तो यहां से क्या बनेगा अपने पास ये part sin x cos x minus sin x cos x, ये से कैंसिल होगा आपका, ठीक है ना। सो f dash x आपका यहाँ पे क्या बन रहा है जीरो बन रहा है, तो एफ एक्स क्या बनेगा बेटा कांस्टेंट, एफ एक्स क्या बनेगा आपका कांस्टेंट, ठीक है ना। एफ एक्स बेटा आपके पास यहाँ बन गया आपका, ठीक है ना। और बेटा आपको पता ही है कि x को जीरो रखने पे देखो ये भी जीरो जीरो जीरो, तो f ऑफ जीरो आपका वन बन रहा है, तो एफ एक्स आपका क्या बन गया बोलो वन बन गया। बोलो बेटा आया मजा, समझ में आया चीजें आपको बोलो, ठीक है ना। F of zero is one, so f of x will be one, ठीक है। अब यहां पे आप इसका आंसर निकाल लीजिए। हमारे पास क्या है, area bounded by x into f x, तो x into एफ एक्स यहाँ पे क्या बन गया आपका, ये बेटा बन गया आपका x बन गया, ठीक है ना। x बराबर जीरो एंड x equals to पांच, तो अपने पास बेटा कुछ ऐसा आंसर आ जाएगा इसका कि सॉरी सॉरी बट अपना आंसर कुछ ऐसा जाएगा इसका, x and f x will be this line, x बराबर जीरो दिस वन, x बराबर पांच बेटा दिस लाइन, ठीक है, और बेटा एक्स एक्सिस, ठीक है ना। आपको तो ये रे यहां से निकालना है, this has to be obtained, ठीक है, ये बेटा आपको यहां से फाइंड करना बस इसका, ठीक है ना। तो ये पांच बेटा, तो ये भी क्या बन गया, पांच बन गया आपका, ठीक है ना। तो आंसर क्या बन गया आपका, ट्वेंटी फाइव बाई टू बन गया, ठीक है ना, twenty five by two, option B will be correct. Next probability का सवाल बेटा, फोर बॉल्स, ठीक है, at random from a bag containing five white, four green and three black balls, the probability that exactly two of them are white, है ना। आपके पास पांच व्हाइट है, चार बेटा ग्रीन है और तीन हमारे पास क्या बेटा ब्लैक बॉल्स हैं, ठीक है। तो रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी यहां से क्या बनेगा बोलो, उसने बोला है कि आपको ना इस बैग में से ना, इसमें पांच तो क्या है बेटा आपके पास व्हाइट बॉल है, चार क्या ग्रीन है और तीन बेटा अपने पास क्या है, है ना, रेड बॉल्स है, तीन हमारे पास क्या है, सॉरी ब्लैक बॉल्स हैं। आप उन बैग में से क्या चार बॉल को बाहर निकाल रहे हो, तो इस बात की गारंटी क्या है, इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या है कि उनमें से एग्जैक्टली दो बॉल कैसे आ रहे बेटा, दे आर व्हाइट बॉल्स, ठीक है। तो पहले अपन क्या करेंगे, इन पांच में से दो बॉल व्हाइट को निकाल लेंगे, तो फाइव सी टू, सात में से कोई भी दो आ सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो सात सी टू और अपॉन क्या बेटा बारह में से कोई भी दो बॉल, है ना। इसको कैलकुलेट करने के बाद अपने पास जो आंसर सवाल का आ रहा है दैट इज फोर्टीन बाई थर्टी थ्री, ठीक है। कैलकुलेट करने के बाद अपने पास सवाल का जो आंसर बन रहा है वो बच्चों हमारे पास क्या आ रहा है, फोर्टीन बाई थर्टी थ्री आंसर बन रहा है, ठीक है ना। नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर फिफ्थ, ठीक है। तो बेटा अपने पास यहाँ पे क्या है, डिफाइंड है, और एफ एक्स का आपका ऐसा फंक्शन है और जी इसका इनवर्स है, देन जी डैश एट। तो पहली बात देखना पड़ेगा कि एफ ऑफ वन क्या रहा बेटा, एट आ रहा है, तो जी डैश एट तुम्हारे पास क्या है बोलो बेटा, g dash eight will be one upon f dash one, ठीक है ना। This is required direct result आपका, ठीक है, आपको याद होना चाहिए फटाफट, f dash one upon f dash one. तो इसका डेरिवेटिव करो और उसमें वन रख दो बस। So three x square plus four x plus four और plus cos pi by two into x into pi by two. अब इसमें एक्स वन रखेंगे तो तीन चार सात चार ग्यारह, तो क्या बनेगा आपका एक बटा ग्यारह। सो इस सवाल का आंसर क्या बनेगा अपने पास थ्री बाई इलेवन, ठीक है ना, इजी प्रॉब्लम है। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, नेक्स्ट सवाल देखिए बेटा, ठीक है ना।
तो बेटा अपने पास ये ऑब्वियस बात है एक इलिप्स ही बन रहा है, three minus z plus iota इसका mod plus z minus one plus three iota and that is three, है ना, ये बन गया बेटा। Locus of z is an ellipse, ठीक है ना, हुज एसेंट्रिसिटी, ठीक है। तो ये आपका टू ए बन गया, तो टू ए अपने पास क्या रहा बेटा, थ्री आ रहा है, और टू ए ई वो क्या रहा बोलो बेटा, ये इसका एफ वन बन गया, ये इसका तुम्हारे पास एफ टू बन गया, एफ वन एफ टू। तो बेटा एफ वन एफ टू यहां से क्या रहा बोलो भाई, तीन माइनस एक का स्क्वायर, सॉरी ये पॉइंट अपने पास क्या आएगा तीन कोमा एक, और ये पॉइंट क्या है बेटा एक कोमा तीन, तो क्या बन गया बोलो भाई चार, चार प्लस चार, इसका अंडर रूट तो बन गया बेटा दो रूट दो, है ना। तो टू ए अपने पास दो रूट दो आ रहा है और टू ए आपका ई आ रहा है, थ्री आ रहा है, तो ई का मान क्या बन गया बेटा two root two by three, है ना, two root two by three will be the answer, option four will be correct, है ना, option four will be correct. Next one again easy problem बेटा आपका, P and Q be two statements, ठीक है, देन दिस वन, तो बेटा आपको लिख लीजिए आप पी क्यू, ठीक है ना, true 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 false false, ठीक है ना, ट्रू फॉल्स और आपका ट्रू फॉल्स, ठीक है भाई। अब इसको बड़ा बना लीजिए आराम से आप। तो बेटा अपने पास यहाँ पे क्या true false true false, so firstly we have to negate P, ठीक है ना, फॉल्स फॉल्स ट्रू और आपका ट्रू, ठीक है। देन बेटा क्यू अपने पास क्या एज इट इज है, ठीक है, which is true false true false. अब देखो बेटा पहला निकाल लीजिए यहाँ पे पी है ना और आपका यूनियन क्यू, तो यहां से क्या बोलो बेटा इसका इसका दोनों union, so true false true और आपका ट्रू, ठीक है। Then we have to find negate P negate Q, है ना बेटा, नेगेशन ऑफ पी। तो बेटा इस, इसका ना पी का नेगेशन और क्यू का नेगेशन, ये अपने पास क्या आएगा, क्यू का नेगेशन बेटा यहां से लिख लीजिए आप, क्यू का नेगेशन यहां से क्या आएगा बोलो, क्यू का नेगेशन हमारे पास बेटा यहां से बनेगा, ठीक है। तो बेटा अपने पास ये ना क्यू का नेगेशन निकालेंगे आप तो पी का नेगेशन हमारे पास ये रहा फॉल्स, तो फॉल्स बन जाएगा हमारे पास, ठीक है ना। और बेटा ये भी हमारे पास क्या बन जाएगा, है ना, फॉल्स फॉल्स और ट्रू, ठीक है। अब बेटा इसको कंप्लीट निकाल, इसको इसको कंप्लीट निकालेंगे अपन, है ना, नेगेशन करेंगे तो एफ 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 और आपका टी ये बन गया, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है आपका टोटोलॉजी भी नहीं है ना, तो यहाँ पे क्या नीदर टोटोलॉजी नॉर कॉन्ट्राडिक्शन, ठीक है भाई, आपका कॉन्ट्राडिक्शन भी नहीं है, option C will be correct, option C will be correct, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट पे, एट नंबर पे आ जाओ।
If the straight line, ठीक है ना, touches the circle, then circle this one, बेटा इस सर्कल को टच कर रहा है आपका, ठीक है, मतलब अपने स्ट्रेट लाइन के यहाँ पे two x upon a plus sorry y upon b, two x upon a plus y upon b बराबर टू रूट टू, है ना, टचेस द सर्कल। बेटा सर्कल को टच कर रहा है, सर्कल हमारे पास क्या x square plus y square बराबर टू ए बी, इसको टच कर रहा है तो बेटा आपको पता ही है कि कोई लाइन स्ट्रेट लाइन सर्कल को टच करती है तो उसके सेंटर से लेंथ है ना, परपेंडिकुलर जो लेंथ है वो क्या होगा, उसके रेडियस के बराबर बच्चों बनना चाहिए। तो यहाँ पे इसको रेडियस के बराबर कर दें आप, तो यहाँ पे जीरो प्लस जीरो माइनस का two root two upon one upon sorry चार upon a square plus one upon b square, इसका पूरे का अंडर रूट होल का mod and that is equal to उसका radius that is root two a b, है ना। तो बेटा आपको इसको सोल्व करने के बाद हमारे पास जो आंसर बनेगा दैट विल बी, आप इसको सोल्व कर लेना बेटा, आपके पास यहाँ पे आंसर बनेगा a equal to two b, है ना। सोल्व करने के बाद you will get a equal to two b, है ना, option C will be correct. Next one, if a comma b not equal to zero, c comma d are real and the equation, ठीक है बेटा अपने पास इक्वेशन क्या है, z square plus a plus iota into b z plus c plus iota d equals to zero has one real root, ठीक है। तो बेटा मैंने मान लिया कि लेट z इक्वल्स टू क्या आपके पास r है, है ना, r is real, r is real root, ठीक है बेटा। तो इसमें पुट कर दीजिए इसको आप, तो r square plus a plus iota b into r plus c plus iota d and that is equal to zero, ठीक है। R इसका रियल रूट है बेटा, तो क्या होगा बोलो, r square plus r a plus c plus iota आपका कोफिशिएंट बाहर आ गया, b r plus d will be zero, so that part has to be zero. तो यहां से बेटा आर क्या बन गया आपका, आर बेटा यहां से बन गया आपका माइनस का डी अपॉन बी, है ना, ठीक है। अब बेटा इस आर को यहां पुट कर दीजिए आप, ठीक है ना, इस आर को यहां पुट कर दीजिए आप, तो क्या बनेगा तुम्हारे पास d square upon b square minus का d upon a into sorry d upon b into a plus c equals to zero, है ना। आप इसको बेटा बी स्क्वायर को यहाँ पे इंटू करेंगे आपके पास, तो हमारे पास आंसर बन गया c b square plus d square minus का ए बी डी, है ना। So option first will be correct, option first will be correct, है ना।
नेक्स्ट सवाल पर जाओ फटाफट। If E one E two are the eccentricities of the conics, ठीक है ना बेटा, ये अपने पास यहाँ पे सॉरी सॉरी हमारे पास क्या बेटा, E one E two are the eccentricities of the conics, ठीक है ना बेटा। ये आपके पास क्या बन गया आपका एलिप्स, ये आपका बन गया हाइपरबोला। तो यहाँ पे sixteen x square upon one forty four plus y square upon one forty four nine y square equals to one, ठीक है ना। तो यहाँ बेटा निकाल लीजिए इसका आपका, ठीक है ना। तो E one square plus E two square बेटा, है ना, एसेंट्रिसिटी का सम आपका टू आ रहा है यहाँ पे ना, टू आ जाएगा, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है वो कि आपका थ्री से आपका छोटा हो रहा है, ठीक है। So option four will be correct, बिल्कुल इजी सवाल है। नेक्स्ट सवाल, the difference the differential equation of the family of circles, ठीक है, whose centers lies on the y axis, ठीक है बेटा। सेंटर अपने पास यहाँ पे y axis पे आ रहा है, तो सर्कल कैसा बनेगा, सेंटर मान लीजिए जीरो कॉमा सी आपका, ठीक है। तो कुछ पता नहीं अपने गिवन थोड़ी है कि आपका एक्स एक्सिस को टच कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं दिया अपने को, तो आपका इस लाइन को टच कर रहा है, सेंटर कहाँ पे, वाई एक्सिस पे, उसका रेडियस हमारे पास क्या आ रहा है, तो सर्कल का इक्वेशन क्या बनेगा हमारे पास, x square plus y minus c का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, ठीक है ना। This is the equation of circle, है ना, x square plus y minus c का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर. बेटा ये अपने पास क्या है, उस सर्कल का जनरल फॉर्म बन गया, ठीक है। अब इसमें दो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट आ रहे हैं, एक तो सी आ रहा है, एक आपका आर आ रहा है, ठीक है। इन दोनों को अपने रिमूव करना पड़ेगा, then we get the differential equation, ठीक है। जैसे आर तो डायरेक्टली हट जाएगा, कैसे बेटा देखो, x square plus two into y minus c into, अब इसका डेरिवेटिव करें तो क्या आएगा, वाई डैश बराबर जीरो। देखो सी तो हट गया आपका, यहां से आप सी निकाल लीजिए, ठीक है ना। कैसे निकालेंगे बोलो, एक्स स्क्वायर बराबर two into c minus y into y dash, ठीक है। यहां से सी निकालो आप, यहां से सी निकाल लीजिए, और फिर क्या करना पड़ेगा बोलो बेटा, इसका सेकंड टाइम फिर से डेरिवेटिव कर दें आप। सेकंड टाइम डेरिवेटिव करने के बाद उसमें आप सी को पुट कर दें, सो आपको रिक्वायर्ड बच्चों आंसर मिल जाएगा, ठीक है। इस सवाल का आंसर आपके पास बन रहा है ऑप्शन बी, है ना, B will be correct, option B बच्चों इसका करेक्ट हो जाएगा अपने पास, ठीक है। बस आपके पास, आपको बस ये पता होना चाहिए बेटा ये इक्वेशन कैसे बनेगी, ठीक है ना। सी और R we have to remove here from here, ठीक है। नेक्स्ट वन, ए पैराबोला, ठीक है, is drawn with its focus. बेटा पैराबोला का फोकस एस अपने पास कहां पे है, तीन कोमा चार पे, and vertex at the focus of the parabola. तो ये पैराबोला कौन सा, वाई स्क्वायर माइनस का बारह एक्स माइनस का चार वाई प्लस का चार बराबर जीरो, ठीक है। तो इसको अपन देखें तो वाई स्क्वायर माइनस का चार वाई प्लस का चार बराबर बारह एक्स, तो ये बेटा अपने पास बनेगा वाई माइनस टू का स्क्वायर बराबर बारह एक्स, ठीक है ना। इसका बेटा अपने पास and vertex at the focus, इसका फोकस क्या है बोलो भाई, इसका बेटा अपने पास फोकस क्या आएगा, इसका फोकस अपने पास आएगा तीन कोमा दो पे आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि y का मान दो x का मान तीन आ जाएगा, ठीक है ना, राइट। चार ए का मान कितना बोलो बेटा, चार ए का मान बारह है तो ए का मान तीन हो जाएगा, ठीक है, तो तीन कोमा दो पे आ जाएगा। अब बेटा अपने पास पैराबोला क्या है, उसका वर्टेक्स तो यहाँ पे, फोकस यहाँ पे, तो पैराबोला कैसा बनेगा भाई, वर्टेक्स मतलब वर्टिकल पैराबोला बनेगा। उसका वर्टेक्स कहाँ पे, तीन कोमा दो पे है, और उसका फोकस कहाँ पे बेटा, तीन कोमा चार पे, तो ये पैराबोला बेटा ऐसा बनने वाला, ठीक है। अब इसके बीच की दूरी क्या बोलो बेटा, दो है, तो बन गया बस आपका, तो y माइनस दो का होल स्क्वायर बराबर चार का मान कितना आएगा भाई, दो है इसका डिस्टेंस, ठीक है, तो चार का मान यहाँ पे जाएगा आठ, तो आठ इंटू एक्स माइनस का दो, ठीक है। अब इसको लिख लीजिए आराम से आप, आ जाएगा अपने पास इसका आंसर आ जाएगा बेटा। नहीं, इसको अपन ऐसे थोड़ी लिखेंगे बेटा, इसको अपन लिखेंगे कैसे, आपका वर्टिकल पैराबोला ना आपका, तो यहाँ पे लिखा जाएगा इसको, इसको लिखा जाएगा बेटा अपने पास x माइनस दो का होल स्क्वायर बराबर आठ इंटू वाई माइनस थ्री, है ना बेटा, इस फॉर्म में लिखा जाएगा इसको, ठीक है भाई। अब आ जाएगा तुम्हारे पास आंसर, ठीक है, कौन सा आंसर आएगा बोलो बेटा, ठीक है बेटा, तो यहाँ पे बना जाएगा x माइनस टू का होल स्क्वायर बराबर y माइनस टू बन जाएगा बेटा, ठीक है ना, क्योंकि x माइनस थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब इसको लिख लीजिए आराम से। तो बेटा इसको ना सोल्व करने के बाद अपने पास जो पहला पार्ट बेटा वो that will be the answer है ना, first part will be the answer, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट जाओ बेटा, If a point x comma y है ना uh, is moving on a curve not passing through the origin and satisfy the equation, ठीक है ना। तो यार आपको पता है कि सम ऑफ डिटरमिनेंट की फॉर्म इसको लिख लीजिए आप। तो यहाँ पे अपने पास क्या आएगा भाई, a b a x plus का b y b c b x plus का ए वाई, और बेटा देखो मैंने x यहाँ पे पहले डिटरमिनेंट से बाहर निकाल लिया, ठीक है ना, तो ये बन गया ए बी और जीरो, प्लस सेकंड से y बाहर निकाल लिया और a b a x plus का b y b c b x plus का ए वाई और यहाँ बेटा बी सी और आपका जीरो, ठीक है ना, ये बेटा अपने पास बन गया, ठीक है। ये बेटा आपके पास यहाँ पे क्या रहा, जीरो है, ठीक है। आप इसको सोल्व करेंगे ना आपके पास, तो हमारे पास बेटा यहाँ से बन जाएगा तुम्हारे पास, ठीक है ना, b square will be a c. इसको सोल्व करने के बाद हमारे पास b square will be a c आएगा, ठीक है। तो ऐसा कब होता है बेटा, जब ए बी सी क्या हो आपके पास जीपी के अंदर आ रहे हो, ठीक है। So option B will be correct. Next fourteen number, 14 में देखिए बेटा, ए फाइव फेयर कॉइन्स, ठीक है, आर टॉस्ड, ठीक है, P is the probability that not more than two heads, ठीक है बेटा, पाँच कॉइन्स को फेयर कॉइन्स उनको फेंका जा रहा है, ठीक है, और पी इस बात की प्रोबेबिलिटी है, पी बेटा अपने पास इस बात की प्रोबेबिलिटी है, P is the probability that not more than two heads appear, ठीक है। तो बेटा ये तो क्या जीरो हेड या वन हेड या two heads, you will get zero head, one head और टू हेड्स। तो बेटा अपने पास पी यहाँ पे क्या बनेगा बोलो भाई, उन पाँच में से आपका कोई भी जीरो हेड, सभी का चांस बराबर बनेगा, तो वन बाई टू पार पांच, या पाँच में से कोई भी एक हेड तो one by two into one by two की पावर चार, प्लस पाँच में से कोई भी दो हेड तो वन बाई टू पावर टू, और बाकी उन पे टैल आएगा, ठीक है ना, दिस इज पी। और बेटा क्यू हमारे पास क्या है बोलो भाई, and Q is the probability that not less than three heads, तो या तो थ्री हेड्स या फोर हेड्स या फाइव हेड्स, तो क्या बनेगा भाई फाइव सी थ्री वही one by two power five plus five C four वही one by two power five plus five C five one by two power five, ठीक है बेटा। अगेन बेटा ये जो कोएफिशिएंट फाइव सी जीरो ही है, फाइव सी वन ही है, ये फाइव सी टू बेटा, तो पी और क्यू दोनों यहाँ बराबर हो गए ना, this implies P will be equals to Q, P और क्यू बेटा दोनों दोनों यहाँ पे क्या है बराबर है, option four will be correct. ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखिए बेटा, द टेंजेंट एट पॉइंट, ठीक है ना बेटा, टेंजेंट कहाँ पे पॉइंट पे है, ये कोई करो आपका, ठीक है, टेंजेंट एट पॉइंट पी, ये पॉइंट पी मान लीजिए यहाँ पे आपका P is x comma y on curve meets x axis at point P, तो बेटा टेंजेंट आपने बना लीजिए इसका टेंजेंट ये, ठीक है ना, ये पॉइंट आपके पास P1 है, this point is P2, such that P divides P1 P2 internally in the ratio two is to one, तो टू इज टू वन में डिवाइड करा बेटा, तो P पॉइंट आपका जाएगा थ्री एक्स कॉमा जीरो और Q पॉइंट P2 तुम्हारे पास बेटा बन जाएगा zero comma three by three y by two, ठीक है ना, राइट। अब बेटा इस पॉइंट पे डी अपॉइंट एक्स क्या बनेगा बोलो, d by dx, point P पे स्लोप क्या बनेगी बोलो भाई, बन जाएगी बेटा three y by two minus zero upon minus का थ्री एक्स, तो इससे कैंसिल होगा बेटा, तो माइनस का वाई अपॉन टू एक्स, ठीक है, तो इसको ले लीजिए आप डी वाई अपॉन वाई बराबर माइनस का d x upon two x, तो यहां बन गया बेटा log y बराबर माइनस का one by two log x plus बेटा इसको log से ले लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना, तो यहां बन गया बेटा आपका ये log x into y square बराबर log c, तो यहाँ बेटा x y square will be c है ना, x into y square will be c है ना, so option C will be correct, option C बेटा आपका बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिएगा नंबर 16, A flag staff, flag staff है ना, पाँच मीटर हाई है, है ना, placed on a building twenty five metre, ठीक है, हाई। तो बेटा ऐसा अपने पास है, ये ट्वेंटी फाइव मीटर का बिल्डिंग है, इससे बेटा यहाँ से लेकर यहाँ तक ना आप फ्लैग स्टाफ लगा दिया बेटा यहाँ पे, ठीक है, झंडा लगा दिया है, which is five metre high, ठीक है। Subtend equal angles on the observer at a height of thirty metre, इनके बराबर बेटा इसकी हाइट है, ये हाइट थर्टी मीटर की हाइट है, ठीक है ना। तो बेटा ये भी फ्लैग स्टाफ इस पे क्या आपका मान लीजिए आपका थीटा एंगल सबटेंड कर रहा है, और ये बेटा यहाँ पे क्या अगर आपका थीटा एंगल बेटा सबटेंड कर रहा है, ठीक है। तो आपसे पूछा है the distance between the observer, बेटा ऑब्जर्वर आपका यहाँ बैठा, उसकी आई यहाँ पे ऐसा है, ये उसकी आई लगे, ठीक है, ऑब्जर्वर यहाँ पे बैठा है। मान लीजिए यहाँ से यहाँ की दूरी आपके पास एक्स है, मुझे एक्स निकालनी है, ठीक है। तो बड़ा आराम से हाइट एंड डिस्टेंस का फॉर्म सवाल है। आप इसमें क्या करते हैं भाई, दो राइट एंगल ट्रायंगल छांट लें, एक तो ऊपर वाला दिख रहा है आपको और एक बड़े वाला दिख रहा है। तो यहाँ से क्या बनेगा बोलो, टेन थीटा मेरे पास आएगा पहले से फाइव अपॉन एक्स, और सेकंड से क्या आएगा बेटा tan two theta will be, क्या आएगा बोलो बच्चों, सेकंड से हमारे पास यहाँ पे बनेगा बेटा tan theta will be thirty by x, ठीक है ना। अब इसको मैनिपुलेट करके आप यहाँ से क्या कर लेंगे, एक्स निकाल लेंगे, तो एक्स हमारे पास बेटा यहाँ से बन रहा है five root three by two बन रहा है, ठीक है ना। Option B will be correct, B आ जाएगा बेटा, बस डायग्राम को आना चाहिए वैसे यहाँ पे। सेवनटीन नंबर, ये बेटा आपका मैक्सिमम मिनिमम का प्रॉब्लम है, बट आप इसको अपन है ना ए एम जी एम की हेल्प से कर सकते हैं आपका, ठीक है। देखो मैं बेटा एफ एक्स को यहाँ पे ऐसा लिख सकता हूँ भाई, देखो एफ एक्स को मैं यहाँ बना दूँगा कैसे, one upon one plus sine x plus one upon one plus sine x minus one, है ना। इसको एलसीएम लेंगे बेटा तो ऊपर चला जाएगा ही। एग्जैक्टली ये फंक्शन आपका गिवन फंक्शन के बराबर ही है। अब बेटा इसमें ए एम जी एम लगा दीजिए आप, one plus sine x plus one upon one plus sine x, this is more than equal to two बेटा, ठीक है। तो सबसे बड़ा कब आएगा बेटा, जब सबसे छोटा ये होगा, तो एफ एक्स यहाँ पे एफ एक्स का मैक्सिमम वैल्यू वो हमारे पास यहाँ पे क्या बनेगा बोलो बेटा, one upon two minus one, this is one, है ना। तो इसका मैक्सिमम वैल्यू क्या बनेगा, वन बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाऊं एटी नंबर, the parabola है ना is drawn with, एक पैराबोला बेटा is drawn with vertex, एक बेटा पैराबोला आपके पास है, उसका वर्टेक्स कहां पे है, जीरो कॉमा माइनस तीन पे, ठीक है। तो पैराबोला कुछ ऐसा बेटा बन रहा है, and axis of symmetry along the conjugate axis, इसका बेटा कॉन्जुगेट एक्सिस हमारे पास क्या आएगा, वाई एक्सिस ही आएगा, ठीक है। This is the conjugate axis of this hyperbola and passes through the foci of hyperbola. मान लीजिए बेटा इसकी फोसाई किसकी, एस वन और बेटा एस टू, ठीक है ना। तो बेटा एस वन एस टू निकाल सकते हैं बेटा आराम से, किससे आएगा बोलो भाई, ए कोमा जीरो से और माइनस का ए कोमा जीरो से, ठीक है ना, ए कोमा जीरो से एंड बेटा a comma minus a comma zero से बेटा बन जाएगा, ठीक है ना। तो यहां से ना आप बड़े आराम से क्या पैराबोला निकाल सकते हो, ठीक है। और पैराबोला निकालने के बाद आपका यहाँ पे ना जैसे ये डायग्राम बन गया आपका, तो एस वन निकाल लो, इसका ई निकालो बेटा पहले तो, है ना, इसका ई क्या आएगा बोलो, इसका ये जाएगा e square will be under root one plus, ठीक है ना, नाइन अपॉन फोर्टी नाइन, तो ये बन जाएगा फिफ्टी एट ना, तो root fifty eight, fifty eight upon three बेटा, root fifty eight upon three बन जाएगा, ठीक है ना। तो ई का मान बन गया बेटा यहाँ पे root fifty eight upon three, ठीक है। तो ए ही आ जाएगा बेटा, यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, ठीक है ना। तो पैराबोला आपका यहाँ बन जाएगा। तो उसके बाद इसका फोकस निकाल सकते हैं। फोकस बेटा जीरो कॉमा ग्यारह बेटा अच्छा आएगा, क्योंकि वहां पे एक्स कोऑर्डिनेट तो यहाँ पे ना, इसका फोकस तो यहीं पे आएगा भाई, ठीक है। तो आपका पास आंसर बन जाएगा, ए आंसर बन जाएगा बेटा, ठीक है, A will be the answer. Next one बेटा, इस इंटीग्रल को अपने फाइंड करना है, the value of definite integrals, ठीक है। थोड़ा सा ट्रिकी सवाल है, इसको देखो कैसे बनाते हैं बेटा अभी, थोड़ा सा मेरे पास क्या ट्रिकी सवाल है, ठीक है। तो बेटा मैं इसको ऐसा कुछ कर रहा हूं, ठीक है, जीरो से लेके पाई बाय थ्री माइनस बाहर निकाल रहा हूं, कोस थीटा माइनस का साइन थीटा, ठीक है। और बेटा ऊपर मैं क्या कर रहा हूं, cos theta plus sine theta इसको मैं इंटू कर रहा हूं, और नीचे करने पे क्या बनेगा, sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर। ये क्या बनता है, sine square plus cos square plus का two sine theta into cos theta. तो ये मेरे पास बन जाएगा one plus sine two theta into under root of, बेटा इसको अपन सिंप्लीफाई कर रहे हैं यहां से, तो ये हमारे पास कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। ये बेटा हमारे पास बनेगा one plus sine two theta का होल स्क्वायर माइनस बेटा एक बनेगा, ठीक है ना। ये ऐसा बन जाएगा अपने पास, ठीक है। ये बेटा एग्जैक्ट अपने पास कुछ ऐसा बन जाएगा, ठीक है भाई, ठीक है। और यहाँ पे क्या आपका टू बाहर भेजेगा यहाँ पे भी, क्योंकि यहाँ से टू कॉमन आ जाएगा, बाहर आ जाएगा, ठीक है। अब आप साइन टू थीटा को यहाँ से टी मान लीजिए आप, ठीक है, या one plus sine two theta को टी मान लीजिए, क्योंकि ये बनेगा cos square cos two theta बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आंसर बन जाएगा माइनस का टू से लेके, और लिमिट अपने पास बन जाएगी एक से लेके दो, और d t upon t into under root of t square minus एक, ठीक है। अब ये मेरे पास यहाँ पे किसका बन गया, two into cosec inverse t, एक से लेके दो, है ना। तो टू इंटू कोसेक इनवर्स दो बेटा हो जाएगा तुम्हारे पास पाई बाई सिक्स माइनस का पाई बाई टू बेटा ऐसा बन गया, ठीक है। पाई बाई सिक्स माइनस का पाई बाई टू बन गया, ठीक है। थोड़ा पाई बाई सिक्स से मतलब कहीं पे हमारे पास बन गए है ना इंटीग्रल्स के अंदर। हाँ बेटा यहाँ से आप है ना इसको पुट करेंगे ना साइन टू को, तो यहाँ से टू बढ़ जाए हट जाएगा, टू हट जाएगा, ठीक है ना, टू यहाँ से हट गए, तो pi by six minus pi by two बेटा यहाँ से क्या बचेगा तुम्हारे पास माइनस का pi by three. So option number C will be correct है ना, option C will be correct. Next पर जाओ बेटा, थ्योरी को ढंग से पढ़ें। Point move such that the sum of its, है ना, sum of twice its distance from, but एक पॉइंट मान लीजिए मूव कर रहा है आपका h कोमा कोई आपको पॉइंट है p of h comma k, तो इस पॉइंट का यहां से दूरी क्या बन गया आपका, इसका twice under root h square plus k square, है ना, such that sum of it twice its distance from the origin and, है ना, it distance from the y axis, ठीक है ना, इज इक्वल टू इसका y axis बेटा डिस्टेंस क्या आएगा बोलो, मोड h आ जाएगा, ठीक है ना, तो प्लस का मोड h बराबर बेटा तीन बन गया, ठीक है। अब इसको इधर ले आओ आप, तो two into under root h square plus k square बराबर थ्री माइनस का मोड h, ठीक है। स्क्वायरिंग करने पे यहाँ पे अपने पास बन जाएगा इलिप्स बन जाएगा, इसका एसेंट्रिसिटी बेटा माइनस का सॉरी वन बाई टू बन जाएगा, ठीक है ना। इसको सोल्व करने पे स्क्वायरिंग कर देना बेटा इसको। नेक्स्ट, अब बेटा अपने पास यहाँ पे क्या है, वही है ना सेक्शन बी के सवाल आ गए। इसमें क्या बेटा आपके पास ऑब्जेक्टिव सवाल है, सॉरी इंटीजर टाइप के सवाल है, जिनमें क्या बेटा आपका नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होता अपने पास, ठीक है ना, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती इन सवालों के अंदर। देखिए पहला सवाल देखिएगा भाई, y बराबर टू एक्स प्लस है ना बेटा, यहाँ पे है इफ y बराबर two x plus three is a tangent to the hyperbola then c, तो बेटा सिंपल सवाल है, एक्स स्क्वायर माइनस वाई को यहाँ रख दीजिए आप, टू एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर बराबर सी, तो इसका डी जीरो कर दें आप, डी जीरो करने पे क्या है टचिंग कंडीशन बनेगा, डी जीरो करने बेटा यहाँ पे क्या आपका सी विल बी थ्री, सी का मान बेटा यहाँ पे तीन आ जाएगा, ठीक है। सेकंड सवाल देखिएगा द एक्सप्रेशन, ठीक है बेटा, तो एक्सप्रेशन का मान यहाँ से क्या आएगा बोलो भाई, अपन देखें इसको ढंग से बेटा, तो अपने पास यहाँ पे क्या बोलो भैया, ऊपर वाला क्या sine alpha cos beta minus का कोस अल्फा और आपका साइन बीटा, और नीचे वाला बेटा इसमें सभी में आपका सेम आ जाएगा, ठीक है ना। नीचे वाला यहां से क्या है देखो भाई, cos c minus cos d क्या, तो cos c minus cos d क्या बनेगा, माइनस का two times sine c plus d, तो अल्फा, और वहां से क्या बनेगा भाई साइन बीटा, ठीक है ना। अब बेटा सभी में ये चीज आपका कॉमन आ जाएगा, ठीक है ना। ऊपर क्या आएगा बोलो बेटा, ये ऊपर आपका क्या आ जाएगा, ये नेक्स्ट में यहाँ पे आएगा साइन बीटा कोस गामा, ऊपर में क्या आएगा बेटा sine beta cos gamma minus cos beta sine gamma, ठीक है ना, ठीक है। और फिर बेटा यहां से ना सब कुछ यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा आपका, ठीक है, सब कुछ यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या बन जाएगा इसका सवाल का जीरो, तो जीरो भी विद आंसर। नेक्स्ट पे जाओ बेटा, सॉरी सॉरी तीसरे सवाल पे जाओ।
तीसरा नंबर सवाल है ना बड़ा। तीसरा सवाल हमारे पास क्या रखा है इसमें, <clears throat> the number of values of theta है ना माइनस पाई बाई टू से जीरो सेटिस्फाइंग द इक्वेशन, ठीक है। तो साइन थीटा प्लस इसका इंटीग्रेशन हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका जाएगा अपने पास साइन टू टू एक्स का, सॉरी कोस टू एक्स का ना, sine theta plus sine cos two x का sine two x upon two और थीटा से लेके टू थीटा, ये बेटा अपने पास जीरो आ रहा है, ठीक है ना। तो sine theta plus one by two बाहर आ गया बेटा, ठीक है, sine two x by two, तो यहां बन गया अपने पास साइन टू थीटा और माइनस का sine theta, that is zero, ठीक है भाई। अब देखो यार यहां से तो sine theta minus sine theta by two, तो यहां बन गया आपके पास sine theta plus sine two theta बराबर जीरो, ठीक है। अब इसमें से कॉमन निकाल लीजिए आप, तो sine theta plus two sine theta into cos theta बराबर जीरो, तो यहाँ पे अपने पास साइन थीटा बेटा कॉमन आ गया है, ये बन गया one plus two into cos theta बराबर जीरो, है ना। तो देखना पड़ेगा कि साइन थीटा बेटा कहाँ पे जीरो है और आपका जो one plus cos two theta बेटा ना वो कहाँ पे जीरो है। तो कोस थीटा माइनस का हाफ और साइन थीटा आपका जीरो, तो आंसर क्या क्या बनेगा बोलो बेटा, जीरो माइनस का पाई और माइनस वन बाई टू कब बनेगा बेटा, ये माइनस का टू पाई बाई थ्री पे ना। तो बेटा इसके तीन आंसर आ गए, ठीक है, इसके तीन सवाल के आंसर आ गए, ठीक है। सो थ्री वैल्यूज। नेक्स्ट पर जाओ, consider the consider the frequency distribution of the given number, है ना। If the mean of the distribution is equal to three then the value of f is, ठीक है बेटा। तो मीन निकालो यार, मीन कैसे आएगा, one into five plus two into four plus three into zero plus four into f upon five plus four plus zero plus f, है ना बेटा। एंड दैट इज, ये बेटा आपको थ्री के बराबर दे रखा है, तो यहां बन गया आपके पास पांच आठ और फोर एफ अपॉन यहाँ पे क्या बेटा नाइन प्लस एफ बराबर क्या आपका थ्री है। इसको क्रॉस गुणा कर दे आप तो थर्टीन प्लस का फोर एफ बराबर क्या बन गया आपके पास सत्ताईस प्लस थ्री एफ, ठीक है ना। तो यहाँ बेटा एफ का मान क्या बन गया अपने पास fourteen, so value of f will be, f will be fourteen, ठीक है बेटा। एफ का यहां से वैल्यू क्या बन गया अपने पास फोर्टीन बन गया, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, नेक्स्ट वाला देखिए बेटा, इफ ए आपका ऐसा है then trace of adjoint of adjoint. बेटा पहले इसको निकाल लीजिए आप, आपको पता है कि adjoint of adjoint of A क्या होगा बोलो भाई, मैट्रिक्स ए का डिटरमिनेंट उसकी power n minus two into matrix A खुद। तो आपको साफ साफ दिख रहा है इसका ट्रायंगुलर मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट क्या आएगा बोलो, इच्छा आएगा। तो adjoint of adjoint of A matrix यहाँ पे क्या बन गया अभी, एन का मान तीन है तो छह इंटू ए बन गया अभी, ठीक है। अब इसका ट्रेस निकाल लो, तो trace of adjoint of adjoint of A क्या बन गया बोलो बेटा, छह into trace of A matrix, तो छह गुणा ए मैट्रिक्स का ट्रेस क्या आपका भी छह है, तो आंसर क्या बन गया अपने पास छत्तीस बन गया है ना। तो इस सवाल का आंसर क्या बन गया बेटा थर्टी सिक्स, ठीक है, इजी सवाल है। नेक्स्ट नंबर सात, the length of the perpendicular drawn from the point to the line. बेटा इस लाइन पे कोई पॉइंट मान लीजिए, इसको लेमडा के बराबर मान के कुछ पॉइंट यहाँ पे पी मान लीजिए आप, चलो इसको पॉइंट क्यू मान लें आप। तो पॉइंट क्या बनेगा बेटा, सिक्स प्लस का थ्री लेमडा और टू प्लस का, सॉरी सेवन प्लस का सेवन प्लस टू लेमडा और सेवन माइनस टू लेमडा। और हमारे पास पॉइंट पी बेटा क्या आपके पास एक दो और तीन। अब बेटा ये जो वेक्टर बनेगा ये इसके साथ क्या बनेगा अभी परपेंडिकुलर, तो इस पीक्यू वेक्टर को निकाल लीजिए आप। पीक्यू वेक्टर यहां से क्या बनेगा देखो भाई, पीक्यू वेक्टर आपका यहां से बन जाएगा पांच प्लस तीन lambda into I cap plus पांच plus two lambda into J cap plus चार minus two lambda into K cap, ठीक है। अब ये वेक्टर क्या बोलो बेटा, लाइन के जो वेक्टर पहले उसके साथ क्या भाई परपेंडिकुलर है, तो इनका डॉट जीरो कर दें आप, तो 15 प्लस नाइन लेमडा प्लस का 10 प्लस का चार लेमडा माइनस का आठ प्लस का चार लेमडा बराबर जीरो, ठीक है। अब इससे फाइंड कर लें, लेमडा निकालें यहां से आप, तो नौ चार तेरह चार सत्रह, तो बेटा ये बन गया सेवेंटी लेमडा और यहाँ पे सत्रह ना प्लस का सत्रह बराबर जीरो, तो लेमडा मान बेटा बन गया माइनस का एक। तो पॉइंट निकाल लो बस अभी, तो पॉइंट क्यू आपका यहां से क्या बन गया बोलो, चार पांच चार सॉरी हाँ पांच, और आपका यहां से बन गया आपका नौ क्या। अब पीक्यू दूरी निकाल लो यहां से यार, तो पीक्यू लेंथ यहां पे क्या आएगा भाई, चार माइनस एक तो नौ प्लस पांच माइनस दो तो नौ और प्लस नौ माइनस का तीन तो छत्तीस। तो हमारे पास यहाँ पे क्या बन गया बेटा, ये हमारे पास डिस्टेंस जो बन रही है बेटा यहां से बन जाएगा आपके पास पांच माइनस का ये तीन आएगी बेटा, तीन आएगी, तीन आएगी, तो ये चार हो जाएगा, ठीक है ना। तो बेटा नौ बन गई, सात बन गई, सॉरी, है ना। तो distance will be seven. Next सवाल देखिएगा, द कर्व, ठीक है, that satisfy the differential equation, ठीक है, and passes through point two का one is a hyperbola with eccentricity e, है ना, then E square. तो बेटा आपको पता है कि ये आपके पास d upon d x ही है और x square plus y square upon क्या आपका टू एक्स वाई। इसको सोल्व करने का तरीका क्या बोलो बेटा, होमोजेनियस है तो y को आप we x रख दें, ठीक है, इसको सोल्व कर लें आप, तो d upon d x will be x square plus v square x square upon two x into v x. सब कुछ बेटा यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो one plus v square upon में टू we. अब इसको सोल्व करना बेटा, आपके पास हाइपरबोला मिल जाएगा, उसका एसेंट्रिसिटी आप आराम से निकाल सकते हो, ठीक है। नौवां सवाल देखिएगा, if the coordinate of the point where the line this one, this one and this one intersect this one, तो आपको ऑब्वियस सी बात है ये क्या आपके पास x minus two y plus z minus एक बराबर जीरो, x प्लस का टू वाई माइनस का टू जेड माइनस का five equals to zero and x plus y minus का टू जेड बराबर सात, है ना। If the coordinate of the point where the lines, but आपके पास तीन प्लेन है, तो वो जो पॉइंट बनेगा इन तीनों प्लेन्स का क्या बनेगा अभी, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आने वाला है इन तीनों प्लेन का, ठीक है। If the coordinate of the point where the line this one, this one and this one intersect x zero y zero z zero, तो इन तीनों प्लेन्स को सोल्व करना बस आपको, इन तीनों प्लेन्स को आपको सोल्व करना है, ठीक है। आप ऐड कर लीजिए, क्या दिक्कत आपका, ठीक है। यहां से अपन क्या कर सकते हैं भाई, फर्स्ट सेकंड को ऐड कर दें आप, तो क्या बनेगा two x, two x two cut गया, माइनस का जेड और माइनस का इक्वल टू छह। एक तो ये क्वेश्चन बेटा आ गई है। अब अभी यहां से क्या करते हैं आप, अब इसको वाई कैंसिल करने के लिए यहां से क्या कर रहे हैं बेटा आप, इसको दो से गुणा करते हैं आप, तो दो एक्स प्लस का दो वाई माइनस का चार जेड बराबर फोर्टीन। तो माइनस यहां से किया तो बन गया, इससे माइनस किया तो एक्स, टू वाई से टू वाई गया, माइनस का टू जेड, ठीक है, और बेटा हमारे पास ये बन गया फोर्टीन, इससे गया तो ये बन गया नाइन, ठीक है। अब इससे निकाल लीजिए आप क्या, एक्स और जेड को निकाल लीजिए आराम से, ठीक है ना। एक्स जेड को कैसे निकाल, तो दो से गुणा करते हैं आप, तो ये बन गया चार एक्स माइनस का टू जेड बराबर बारह, एक्स माइनस का टू जेड बराबर नौ। तो माइनस माइनस और माइनस ये गया इससे, तो तीन एक्स का मान बेटा बन गया तीन, तो एक्स का मान बन गया एक, एक्स का मान जब एक है बेटा तो वाई का मान निकाल लीजिए, सॉरी जेड का मान निकाल लीजिए, तो एक माइनस का टू जेड बराबर नौ, ठीक है। तो माइनस का टू जेड बेटा यहाँ पे क्या बन गया अपने पास आठ बन गया, तो जेड का मान बन गया बेटा माइनस का चार, जेड का मान माइनस का चार है, एक्स का मान एक है, तो वाई का मान निकाल लीजिए, X का मान एक प्लस वाई और z का मान हमारे पास क्या भाई माइनस का टू है, तो प्लस का आठ बराबर सात, तो y का मान हमारे पास बन गया माइनस का दो। तो अब इसका स्क्वायरिंग कर दीजिए आप, x का स्क्वायर क्या भाई एक, y not क्या आपके पास, तो इसका चार और z not क्या भाई तो सोलह, तो आंसर क्या बन गया बेटा ट्वेंटी वन है ना, इक्कीस will be the answer ना, ट्वेंटी फर्स्ट ट्वेंटी वन। नेक्स्ट बेटा, नेक्स्ट देखिएगा लास्ट सवाल, if the sorry let A be the है ना इन्वर्टिबल थ्री क्रॉस थ्री आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स, ठीक है। आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स बेटा क्या होता है जिसके लिए स्क्वायर क्या खुद के बेटा बराबर आ जाए, ठीक है ना। तो ए स्क्वायर ए के बराबर, तो ए की पावर तीन भी ए हो जाएगा, ए की पावर चार भी हो जाएगा, in fact all the powers of A will be one, ठीक है, सॉरी ए मैट्रिक्स इटसेल्फ, ठीक है। तो हमारे पास जो बी मैट्रिक्स बेटा बनेगा वो यहाँ पे क्या बनेगा, ए, ए स्क्वायर भी ए तो टू ए, ए क्यूब भी बेटा ए तो थ्री ए, और अप टू हमारे पास यहाँ पे क्या बनेगा बेटा ए, एट इंटू ए मैट्रिक्स। तो यहाँ से अपने पास क्या बन गया ए, one plus two plus three up to eight into बेटा ए मैट्रिक्स। तो ये हमारे पास बन गया, कितना बन गया आठ गुणा नौ बटा दो इंटू ए। तो बी मैट्रिक्स बेटा हमारे पास बन गया thirty six into A matrix, ठीक है। इन्वर्टिबल आपका, तो यहां से इसका अपन क्या डिटरमिनेंट निकालेंगे भाई, तो ए डिटरमिनेंट का स्क्वायर क्या है भाई, डिटरमिनेंट ऑफ ए बन जाएगा बेटा। तो डिटरमिनेंट ऑफ ए यहां से क्या बन गया बोलो भाई जीरो कॉमा वन, जीरो हो नहीं सकता क्योंकि इन्वर्टिबल मैट्रिक्स है। तो डिटरमिनेंट ऑफ ए का मान क्या बन गया बेटा एक बन गया भाई, ठीक है। तो बेटा डिटरमिनेंट ऑफ बी यहां से क्या बनेगा बोलो, छत्तीस कोफिशिएंट है, तो छत्तीस की पावर तीन इंटू मैट्रिक्स ए का डिटरमिनेंट, तो ये बन गया आपका छत्तीस की पावर तीन। और छत्तीस क्या होता है, छह की पावर दो होती है, तो छह की पावर दो की पावर तीन, ठीक है। तो ये बन गया अपने पास बी मैट्रिक्स बेटा हमारे पास क्या बन गया अभी, छह की पावर तीन गुणा छह की पावर तीन, ये बन गया बेटा, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा अभी, उसने बोला है if n is the number of divisors of determinant of B, तो इसको पहले प्राइम नंबर में लिखेंगे अपन यार, तो ये बनेगा दो की पावर छह और गुणा तीन की पावर छह, ये तो बनेगा भाई छह की पावर छह बनेगा। अब इसके नंबर ऑफ डिवाइजर्स क्या है बोलो बेटा, नंबर ऑफ डिवाइजर्स क्या है बोलो बेटा, छह प्लस एक गुणा छह प्लस एक, ठीक है। तो ये बनेगा फोर्टी नाइन, नंबर ऑफ डिवाइजर्स यहाँ पे इसके फोर्टी नाइन एग्जैक्टली बेटा इसके नंबर ऑफ डिवाइजर्स बनने वाले हैं। तो एन का मान यहाँ पे क्या बन रहा है अपने पास, एन इज फोर्टी नाइन, तो रूट एन यहाँ से क्या बन गया बोलो बेटा सात, तो रूट एन का मान यहाँ से क्या बन गया सात बन गया, ठीक है। I hope आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा, ठीक है, फुल लेंथ का पेपर है।
ठीक है, आप तैयारी करते चलें, ठीक है। और ऑब्वियस सी बात है कि अपने पास है ना, अ, CLC के अंदर काफी बच्चों पेपर्स होने वाले हैं, ठीक है। तो आप तैयारी को बिल्कुल अच्छे से पूरा दम लगा के कंटिन्यू रखें अपनी तैयारी को, ठीक है। थैंक यू, जय CLC।
Hello students, myself Kamal Singh, team maths CLC। तो एडवांस के फर्स्ट एडवांस लेवल के फुल सिलेबस के फर्स्ट पेपर में तो मैथ्स के पेपर का सॉल्यूशन करेंगे हम। तो फर्स्ट क्वेश्चन, तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास में, if f x minus one into x square plus x plus one whole square minus f x plus one x raise to four plus x square plus one is equal to zero for all x belongs to R minus zero and fx is not equal to, here we have fx is not equal to plus minus 1, then which of the following statements is true? तो अपने को ये बताना है कौन सी स्टेटमेंट इसमें ट्रू है। ओके, तो पहले अपने क्या है यहाँ से fx find out, function find out करेंगे। सो, इसको देखो, ये आपके पास में इक्वेशन दे रखी है, तो fx इसको किस फॉर्म में लिखते हैं, fx minus one upon fx plus one is equal to, so right hand side में आपके पास में x की power four plus x square plus one upon x square plus x plus one whole square, इस फॉर्म में है। इसके फैक्टर करेंगे तो इसके फैक्टर करेंगे तो एक फैक्टर ये क्या आएगा आपके पास में कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे x square plus x square, x square plus x plus one and x square minus x plus one upon में x square plus x plus one whole square, ये कैंसिल हो जाएगा। अब इसमें कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाएंगे अपने, इसमें जब कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाओगे तो आपके पास में किस फॉर्म में आएगा, so f x will be equal to so x square plus one upon x. इसको सिंप्लीफाई करेंगे, you will get here f x is equal to x square plus one upon x. तो अब इसमें यहाँ पर आपके पास में देखो इसकी डोमेन दे रखी है x belongs to R minus zero, तो x तो जीरो है नहीं, so this you can write down x plus one upon x, इस फॉर्म में लिखेंगे। तो इसमें R x is not defined for zero, तो इसकी डोमेन में नहीं है, तो x is either क्या है पॉजिटिव और negative. So if I x is either positive और negative, so then f x is greater than equal to two और f x is less than equal to minus two, ये इसकी प्रॉपर्टी रहेगी। So modulus of f x, modulus of f x will be modulus of fx we have greater than equal to 2. So modulus of fx will always be greater than equal to 2. तो फर्स्ट ऑप्शन आएगा एक तो इसका for all x belongs to r minus 0. तो सेकंड आप इसका देखो, if you find its derivative f dash x, f dash x क्या आएगा आपके पास में, this is 1 minus 1 upon x square. So इसको सिंप्लीफाई करते हैं, x square minus 1 upon x square. तो इसके फैक्टर हो जाएंगे x minus 1 and x plus 1 upon x square, इस फॉर्म में आएगा। तो sine of f dash x is changing from at minus one and 1, तो माइनस वन और वन पे चेंज कर रहा है ना, उसको देखें। So here we have minus one and plus one, okay, here positive negative positive. तो यहां से आपके पास में क्या आएगा, the function will have the local maximum value at x is equal to minus one, and at x is equal to 1 the function will have the local minimum value. So here we have the second option, third option and first option. So fx we have just found here, fx क्या आपके पास में किसके इक्वल है, fx is equal to we have x square plus 1 upon x. This is odd function, ये odd function है, f of minus x is equal to minus fx. So if we take the fourth part having the limit from minus pi to pi cos x and fx dx, ये आपके पास में fx क्या है, ऑड फंक्शन है, क्लियर है। So having limit from minus pi to pi, so what will be its definite integral, having limit minus pi to pi, this is an odd function, so its value will be 0. So fourth option is also correct. Okay, so next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो, here we have the this definite integration, so having limit from j is equal to minus 1 to 2 cot inverse 1 upon x plus cot inverse x dx, and k is having the limits from minus 2 pi to 7 pi, this is definite integral sin x upon modulus sin x, so dx. So so then which of the following statements are true? तो इसमें से अपने को देखना है कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है। तो अब अपने पास में देखो यहाँ पर क्या माइनस वन टू टू है, तो इस लिमिट को अपने ब्रेक करेंगे। देखो नेगेटिव पार्ट में एक तो लेंगे, so j is equal to minus one to zero, so cot inverse one upon x plus cot inverse x plus zero to, here we have two, so cot inverse 1 upon x plus cot inverse x Okay, when x is negative, so you know the cot inverse 1 upon x is equal to we have pi plus tan inverse x. तो इसका अपने पास में क्या आ जाएगा, pi plus ये, because x is negative, so pi plus tan inverse x plus cot inverse x. Okay, so here we have x is positive, this you can write down cot inverse x is equal to tan inverse x. तो ये आपके पास में tan inverse रहेगा, तो 0 से 2, so tan inverse x plus cot inverse x. Okay, so this we have pi by 2, so pi by 2 यहां से फिर अब उसका देखो 1 का आपके पास में इंटीग्रेशन कहूंगा that is x, तो यहां से आपको क्या मिलेगा, this we have pi by 2 plus 3 pi by 2. Okay, तो limit minus one to zero, so here we have d x, तो यहां से आपको 1 मिलेगा। तो सिमिलरली यहां से पाई बाई टू आ जाएगा, pi by two, so pi by two this we have zero to two d x, so यहां से आपको three pi by two plus here भी है सो पाई बाई टू, तो यहां से आपके पास में थ्री पाई बाई टू, यहां से थ्री पाई बाई टू मिला। ओके, तो इधर आपके पास में क्या हुआ, इसमें जब आप सिंप्लीफाई करोगे सो this we have to, यहां से टू मिलेगा into two. Okay, so we have this is five pi upon two, so value of J is we have five pi by upon two. तो सिमिलरली यहाँ पे देखो आपके पास में इसका जो पीरियड है that will be here two pi. तो एक्चुअल में इसको अगर अपने थोड़ा सा ढंग से देखें, अगर इसका ग्राफ बनाते हैं तो ग्राफ में आपके पास में देखो इसको थोड़ा सा ऑब्जर्व करें तो यहाँ पर देखो इसके ग्राफ में आपके पास में यहाँ पे माइनस पाई, यहाँ से minus two pi, so minus two pi से टू पाई में इसकी वैल्यू क्या रहेगी आपके पास में वन इधर, क्योंकि ये आपके पास में कौन से क्वाड्रेंट में आ जाएगा, माइनस टू पाई से टू पाई में फर्स्ट एंड सेकंड क्वाड्रेंट में, तो इसका ग्राफ आपके पास में इस टाइप का रहेगा। And from minus pi to zero this will be here one, clear है, माइनस वन, this is one. तो सिमिलरली यहाँ पे this will cancel out, ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेंगे, तो आपके पास में ऐसे फिर आपके पास में जीरो से लेकर सिक्स पाई तक, जीरो से लेकर सिक्स पाई तक ऐसे आपके पास में पाई, यहाँ पे टू पाई और 3 pi, 4 pi and 5 pi and 6 pi. तो आपके पास में यहाँ से 0 से पाई इस तरीके का आएगा ग्राफ। यहाँ पे क्या आएगा आपके पास में द नेगेटिव, यहाँ पे फिर प्लस का 1, यहाँ पे फिर माइनस का 1, इधर प्लस का 1, सो इधर माइनस का 1। So these will cancel out, these will cancel out, these will cancel out. So finally you will have here this is 6 pi to 7 pi. So what will be its area? That is pi. So we have value of this integration is pi. Okay, तो अब आपके पास में j भी है, j किसके इक्वल आया आपके पास में यहाँ पे 5 pi by 2 and k will be here pi. Okay, तो फर्स्ट इसमें देखें हम अपने पास में ये वाला फर्स्ट ऑप्शन देखो, यहाँ पे 2j plus 3k, so this is equal to 8 pi. So first option is correct here भी है। तो सेकंड ऑप्शन में जाएं थोड़ा सा, सेकंड ऑप्शन में देखो आपके पास में क्या है, यहाँ पे आपके पास में k की वैल्यू डालें। So here we have this is 25 pi square upon 4, so 25 pi square upon 4 into 4 and k square, this is pi square. So we have this is 26 pi square. So second option is also correct. So these two options are not correct. So j upon k, if you take the j upon k, so that will be here, so pi p will get, get cancelled, j upon k, that is 5 upon 2. Okay, so similarly, so 2j minus k, so 2j minus k, here we have 2j minus k, that will be 4 pi. So these options are not correct. So next देखें, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो area bounded by the modulus x is equal to 1 by 1 minus y square and modulus x plus modulus y is equal to 1 is equal to p upon q, where p and q are co-prime number. तो p और q क्या है, co-prime number है, जिनका मतलब HCF 1 है। So then which of the following statements are true? So p plus q you have to find out equal to the p plus q. So then second option S1 is equal to 1 plus 1 upon q 1 plus 1 upon q square, infinite GP हो गया, this is infinite GP. So you have to check is this true, ये चेक करना है। So then total number of divisors of p into q is 4, ये भी चेक करना है। तो and minimum value of p is cos square theta plus q square sec square theta, तो इसके अपने को मिनिमम वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है। So what will be its minimum value, is this minimum value is 13, ये अपने को देखना है। ओके, तो अब अपने पास में देखो, इसको अपने ध्यान से देखें।
पहले तो अपने को first you have to find out the area enclosed by the these two curves. तो आपके पास में सिंपली ये कर्व आपके पास में क्या हो गया, modulus x is equal to one minus y square and modulus x plus modulus y is equal to one. Okay, तो देखो इसमें किस तरीके से this is the one minus y square is equal to plus minus x. So you will have the, these are the two parabola. एक तो प्लस एक्स के साथ में लेंगे और एक क्या माइनस एक्स के साथ में लेंगे। तो दोनों क्या आपके पास में पैराबोला क्या है, यहां से इक्वेशन मिलेगा। अब आपके पास में देखो ऐसा है, इसको y square will be equal to here one minus modulus of x, इस फॉर्म में लिख दिया। तो अब आपको ये तो पता लग गया, यहां से देखो मॉडुलस एक्स क्या है, x क्या है वन से बड़ा नहीं हो सकता, और y क्या है मतलब x माइनस वन से छोटा नहीं हो सकता। यहाँ पे x lying in between minus one and one, so you have to draw the graph of this between minus one and one. You will have the two parabola, दो पैराबोला आएंगे आपके पास में। इससे जो ग्राफ मिलेगा that will be a square. तो देखो किस तरीके से बेटा आपके पास में, so the graph given by this curve will be here x modulus x plus modulus y is equal to 1. So this is 1 comma 0, so this is minus 1 comma 0, and this we have 0 comma 1, and this is 0 minus 1. Okay, so these this these points all satisfy this parabola. अगर अपने देखो यहाँ पे क्या है, इधर की तरफ, इस तरफ की बात करें, यहाँ पे प्लस का y square is equal to one plus x लें, तो इसकी जो शेप होगी y square is equal to one plus x, तो इसकी आपके पास में शेप क्या होगी, इस टाइप की रहेगी। देखो यहाँ पे इसका वर्टेक्स क्या हो गया, माइनस वन कोमा जीरो, तो माइनस वन कोमा पे जीरो पे क्या होगा, ये जीरो रहेगा, तो इस इस टाइप का रहेगा इधर। ओके, इस फॉर्म का रहेगा। तो अब आपके पास में x is equal to zero रखूंगा तो ये, तो सिमिलरली तो for the second parabola, so y square is equal to one minus x, तो इसमें देखो आपके पास में x की क्या है, नेगेटिव डायरेक्शन में, तो x की वैल्यू आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जीरो से मतलब वन से कम ही रखना पड़ेगा। सो you will have the, ये ग्राफ आएगा आपके पास में। You have to find out the area enclosed by these two curve. Okay, तो area of the this triangle formed by the this curve in first quadrant, इसका आपके पास में एरिया कितना आएगा, 1/2। Okay, now equation of the this parabola in first quadrant we have, तो just you can write down, so y is equal to क्या हो गया, under root 1 minus x. Okay, तो अपने पास में रिक्वायर्ड एरिया क्या, you have to take the 4 times the area of the this bounded region, इसका क्या 4 टाइम्स लेना है। तो देखो आपके पास में किस तरीके से आएगा, you will have a is equal to 4 times of what area, so limit is varying from 0 to 1, 0 to 1, under root 1 minus x इस फॉर्म में आएगा, सो माइनस 1 अपॉन 2, क्लियर है। इसका एरिया आपको क्या करना पड़ेगा, ये सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, so that is between 0 to 1, यही रहेगा, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करें, सो this we have, इसका इंटीग्रेशन क्या रहेगा, 1 minus x whole power 3 upon 2, so this is 3 upon 2। Okay, here we have x upon 2, limit from 0 to 1, 0 से 1, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे, जब इसमें 1 लगाओगे तो आपके पास में दिस विल बी 0, तो अब इसमें 1 रखेंगे तो देखो किस फॉर्म में आ रहा है ये आपके पास में 4, यहाँ पे 1 रखा तो 0 हो गया, तो अब इसमें 0 लगाओ, 0 लिमिट रखी तो क्या हुआ, माइनस का 2 अपॉन 3 आ गया। ओके, तो इधर आपके पास में इसका माइनस भी रहेगा क्योंकि इसका इंटीग्रेशन रहेगा जो माइनस नेगेटिव साइन लेना है, तो ये आपका पास में क्या आ जाएगा, प्लस का हो जाएगा। So here we have minus one upon two, minus one upon two, so simplify it, four minus three that is यहाँ पे आपके पास में 4 into, here we have this is 1 upon six, so required area is 2 by 3। तो सिंपल भी है, this is equal to P upon Q, that is 2 upon 3। Okay, तो देखो अब इसमें आपके पास में फर्स्ट ऑप्शन क्या था, P plus Q, P plus Q is equal to we have P plus Q, we have 5। Okay, तो first option is correct. Now what is the S one, so Q is we have here, Q आपके पास में कितना है यहाँ पे 3 है, तो देखो इसमें so S one we have 1 plus 1 upon 3 plus 1 upon 3 square plus 1 upon 3 cube. So इसको अपने फाइंड आउट करेंगे, this is the infinite GP, so what will be its value, that is 3 by 2 S one. तो similarly S two we have, so this is 1 plus 1 upon 2 plus 1 upon 2 square, so this is again infinite GP, so we have its sum will be 2. Okay, so you have to put the value of S1 and S2 here, S1 4 S1 plus S2, इसमें वैल्यू डालते हैं तो 4 into 3 by 2 plus S2, so this we have 6 plus 2, this is 8। तो Your second option is also correct. Okay, third option में आपके पास है p into q है, p into q. So we have 6. Okay, so what are its, its total number of divisors? So total number of divisors will be here 2 3 6. So its total number of divisors will be 4. Okay, तो इसके फैक्टर आप जैसे प्राइम फैक्टराइजेशन 2 इंटू 3 करेंगे तो इसका क्या आएगा आपके पास 1 आएगा, इसका 1 आएगा, इससे आपको क्या मिलेंगे? Total number of divisors 1 plus 1, 1 plus 1, that is 4. So third option is also correct, first is also correct. So find the minimum value of p cos square theta plus q sec square theta. So you have to tell the is its minimum value is 13. ये बताना है इसकी मिनिमम वैल्यू क्या 13 आ रही है क्या, ये देखते हैं। सो, इसको देखो अपने p cos square theta plus q sec square theta. So this we have equal to what? 4 cos square theta plus here we have 9 sec square theta. So this we can write down. इसको देखो आप किस फॉर्म में लिखोगे तो इसका AMGM से नहीं आएगा, AMGM से इसका कॉन्सेप्ट क्या होगा वो गलत हो जाएगा। इसको देखो आप क्या करें, 2 cos theta minus 3 sec theta, okay, so whole square, so this will be here 12। इसमें फार्मूला लगाया ना, इसमें देखो आपके पास में a minus b whole square plus two a b. So इसकी मिनिमम वैल्यू आपके पास में क्या आएगी, 1 आएगी। If you put the these are equal, अगर इक्वल पुट करेंगे तो you will have cos theta will be equal to, यहाँ पे देखो दोनों को बराबर रखेंगे, cos theta is equal to three by two, which is not possible. So its minimum value will be will occur when both are equal to 1. So cos theta and sec theta both are equal to 1. So here we will have minus 1 square plus 12. So this is 13. So what is the minimum value of this? We have 13. Okay. So fourth option is also correct. तो AMGM से नहीं लेना, उससे अगर आप लगाओगे तो AMGM में इसका मतलब क्या हो रहा है, उसमें दोनों को जब इक्वल रखोगे ना तो आपके पास में वहां से cos theta की वैल्यू क्या आएगी, थ्री अपॉइंट टू आएगी, which is not possible. Okay, तो नेक्स्ट वन देखो, फोर्थ क्वेश्चन, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। देखो if alpha and beta are the roots of the equation, so then which of the following is correct. तो simple alpha beta are roots of this equation, we have alpha plus beta is equal to minus b upon a, and alpha beta we have c upon a. Okay, so you have to tell so which of the following are true. So alpha square beta square, you know So alpha plus beta whole square minus two alpha beta. तो यहाँ पे आप इसकी वैल्यू डालेंगे तो क्या आएगा, b square minus two a c upon a square. So first option is correct we have here. So what is the 1 upon alpha square plus 1 upon beta square? तो 1 upon beta square. इसमें देखो फिर वही alpha plus alpha square plus beta square upon alpha square beta square. So we have alpha plus beta whole square minus 2 alpha beta upon alpha beta whole square. So this we have, ये हमने अभी फाइंड आउट करी है। अभी इसकी वैल्यू कितनी थी आपके पास में, तो here we have b square minus two a c, okay, upon a square cancel हो जाएगा, this is c square. So which option is correct here we have, so second is also correct. तो सिमिलरली फोर्थ को चेक कर ले पहले, alpha beta alpha plus beta. So this we have c upon a into minus b upon a. So this we have minus b c upon a square. Okay, so fourth option is also correct. So you have to check whether this is true or false. इसको और चेक करना है, मतलब ये भी ट्रू है कि नहीं है। तो देखो इसको चेक करेंगे बेटा। So 1 upon alpha cube plus 1 upon beta cube. So this will be alpha cube plus beta cube upon alpha plus beta whole cube. इसमें देखो ये किसके बराबर आएगा, alpha plus beta whole cube minus three alpha beta और अल्फा प्लस बीटा इस फॉर्म में upon alpha beta whole cube. So alpha plus beta we know that is equal to minus b cube upon a cube, and this we have c, तो this is plus three b c upon a square, इस फॉर्म में आ गया। अपॉन में क्या है आपके पास में, c cube upon a cube. तो इसको सिंप्लीफाई किया, तो सिंप्लीफाई करने पर यहाँ पे क्या आ रहा है, थ्री ए बी सी आ रहा है, तो यहाँ पे थ्री ए बी सी तो नहीं है। So this option is not correct. So options are 1 2 4। Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। तो for triangle ABC if 81 plus 144 A ratio 4 plus 16 B ratio 4 plus 9 C ratio 4 is equal to 144 ABC, where notation have the their usual meanings. तो अब अपने पास में देखो ये आपके पास में रिलेशन दे रखा है। हम इसमें देखो क्या नोट करते हैं, यहाँ पे चार क्वांटिटीज हैं आपके पास में, इनका अर्थमेटिक लेते हैं। सो अर्थमेटिक मीन लेते हैं और उनके ज्योमेट्रिक मीन देखो क्या आ रहा है। तो इनका ज्योमेट्रिक मीन अर्थमेटिक मीन आपके पास में देखो 144 A raise 4 and this is nine c raise power four upon four. इनका ए एम ये हो गया, जी एम और निकालें, we find their G M also. तो जी एम निकालेंगे तो आपके पास में क्या चारों क्वांटिटीज का 81 144 a raise power 4 16 16 b raise power 4 and into nine c raise power 4 whole raise power one upon four ऐसा आएगा। तो यहां से देखो आप जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे this will be equal to what 144 ABC. Okay, तो हमने क्या फाइंड आउट किया यहाँ पे, arithmetic mean of the these four quantities equal to the their geometric mean. तो यहाँ पे just we have found there the arithmetic mean of these four quantities equal to their geometric mean. तो कंक्लूजन क्या निकला, all these four quantities are equal to each other. तो जब अर्थमेटिक मीन इक्वल टू क्या आ जाता है, ज्योमेट्रिक मीन आ जाता है। So then we have all these four quantities are equal, तो चारों इक्वल हो गई। So 81 here we have 144 a raised power 4 is equal to 16 b raised power 4. Okay, तो इधर is equal to 9 c raised power 4. Squaring करें 9 12 a square 4 b square and 3 c square. Okay, तो यहां से आपके पास में देखो a square this will be है so 3 by 4 and b square, यहां से b square क्या मिलेगा, इसके साथ में कंपेयर कर दो, b square भी है 3 by 2, so 9 by 4. Okay, what is c square, we have here 3, 3 के इक्वल आ रहा है। तो यहां से आपके पास में देखो कंक्लूजन क्या निकला, here we have, अगर आप इन का a square plus b square करते हो, a square plus b square, we have 12 upon 4, so this is 12 upon 4 is equal to 3, so this is c square. तो कंक्लूजन ये निकला कि this triangle ABC is right angle at vertex C, तो वर्टेक्स सी पे आपके पास में राइट एंगल हो गया। तो देखो तो वर्टेक्स सी पे राइट एंगल हो गया सी पे। ओके, तो यहाँ पे आपके पास में ए की वैल्यू, जैसे इसको मैं ए ले लेता हूँ, यहाँ पे A, this is B, so value of B is we have the three upon two and value of this we have this root three upon two, so ये रूट थ्री अपॉन टू हो गया and now this is we have three upon two, so this quantity is more than this. Okay, so which one is the longest side? Longest side is C, we have the side opposite to the vertex C.
अब आपके पास में angle C is greater than what, angle B, and angle B is greater than, so यहाँ पे we have C is greater than what, B, and B is greater than A. So corresponding relation will also exist there, the same relation will exist there between their angles opposite to these sides. तो आपके पास में इनके अपोजिट जो एंगल्स है उनके बीच में भी यही रिलेशन रहेगा। So C will be greater than B and B greater than A. Okay, so triangle is right angle, तो fourth option and second option. So what is the area of this triangle? Area of this triangle will be, that will be 3 root 3 upon 8, 1 upon 2 आएगा base into height. So this is the area. So third option is also correct. So next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन में A and B are square matrices of order 3 such that the A into adjoint of 2B is equal to 16 I3 and determinant of matrix B is equal to 2. Then which of the following is true? So where adjoint X denotes the adjoint of matrix X and X inverse denotes the inverse of matrix X and determinant of X denotes the determinant value of matrix A, X sorry. तो आपके पास में जो कंडीशन दी हुई है, देखो यहाँ से शुरू करेंगे अपने। तो मैं यहाँ पे क्या है, first we find out the relation between the matrix A and matrix B. तो मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी में क्या रिलेशन है, यूजिंग दिस रिलेशन। यहाँ से देखो आपके पास में क्या आ रहा है, A into adjoint of two B that is equal to sixteen I three, इसके इक्वल दे रखा है। तो देखो ये टू को जब बाहर लाएंगे तो that will be here two raised power, how what is the order of matrix B, that is 3, तो 2 raised power 3 minus 1, so that is 2 square, ये 2 स्क्वायर आएगा, adjoint of B, so this is 16 I3। तो ये आपके पास में A into adjoint of B, so this we have 4 I3, ऐसा आ गया। Now we multiply this relation with matrix B, B matrix से मल्टीप्लाई कर देते हैं। देखो कैसे, from the left hand side, left hand side से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास में A into adjoint of B, okay, so B, so we have 4 into B, B into I three is B, so this you can write down, ये किसके इक्वल होता है, A into determinant value of matrix B into I, so वो आपके पास में I is multiplied with this, this is 4b. Determinant value of matrix B is we have 2, ये 2 के इक्वल है, तो आपके पास में ये कितना है 2, so A is equal to we have 2b. Okay, तो हमने A की वैल्यू किसके टर्म में, so A is just equal to the twice of matrix B. तो अब देखें इन रिलेशन को देखें, पहले फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन में देखो आपके पास में ये किसके इक्वल आ रहा है, इसको चेक करते हैं। देखो तो A inverse and inverse of adjoint B and inverse of whole ऐसा है, A inverse into adjoint B and inverse of whole. So this will be equal to किसके इक्वल आएगा, adjoint inverse of adjoint B and inverse of inverse, इस फॉर्म में आएगा। अब अपने पास में adjoint of B inverse, this is equal to B upon determinant value of matrix B. So this is B upon determinant value of matrix B. So this we have A. So we have A is equal to A किसके इक्वल आपके पास में यहाँ पे, so B into 2B and determinant value of matrix B we have this is 2. So this we have B square. So which option is correct here? This second one. So this is correct also. So अब अपने पास में देखो थर्ड और फोर्थ ऑप्शन में से देखना भी कौन सा करेक्ट है, तो देखें इसमें, so B into adjoint of A, so you know this B is equal to B है, B किसके इक्वल आपके पास में 2B के इक्वल है, so B into adjoint of 2B ऐसा आ गया ये। अब इसमें फिर वही दो बाहर निकालेंगे, आपके पास में क्या आ रहा है, so this will be here 2 square, 2 square B into adjoint of B. So this we have equal to 4 into determinant value of matrix B into I. So this is 8 I 3. Okay, so which option is correct here? So third option. So we have second and third option are correct for this option. So next one, तो सेवेंथ क्वेश्चन देखें। सेवेंथ क्वेश्चन में क्या है, the tangent to the parabola y square is equal to 8x are drawn from the point P68. The point of contact of these tangents are Q and R, where S is the focus of the parabola. S क्या फोकस है आपके पास में? So then which of the following statements are true? तो क्वेश्चन को देखें कैसे है। Equation of parabola y square is equal to 8x, ये है आपके पास में। Tangents are drawn from point 68, Q R the point, Q and R point of contact. Let M be the slope of the tangent. So then equation of tangent will be here y is equal to mx plus 2 upon m. It passes through, what is A? A is 2. It passes through point 68. तो 68 से पास हो रहा है, तो यहाँ पे क्या आ रहा है? So this is 6m plus 2 upon m. So we have 6m square minus 8m plus 2. इसको देखो 2 से डिवाइड करेंगे तो what we have? So 3m square minus 4m plus 1 is equal to 0. So we have m is equal to, we have 1 upon 3 and 1.
M की वैल्यू आपके पास में 1 upon 3 and 1 है। So what are the point of contact? इसके देखो 2 a upon m square and 2 a upon m. So अगर अपने m की वैल्यू 1 लेते हैं, so what are the coordinates of point Q? So we have this is 2 and this is 4. Okay, so for the point R, when you take the m is equal to 1 upon 3, तो यहाँ पे 1 upon 3 रखोगे तो you will have here 18, here 1 upon 3, this is 4, 12. Okay, so you now you can answer the all the questions here. So what are the midpoint of QR? इसका midpoint क्या आ रहा है आपके पास में? तो midpoint of, of QR, तो QR का midpoint आपके पास में क्या हुआ? Here we have तो 2 plus 18 that will be 10 and 16 8 10 8. So area of triangle PQR, area of area of triangle PQR, okay, area of triangle PQR we have that is 1 upon 2 and 6 8 18 12 and 2 4 and 6 8. इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे you will get the area of the triangle will be that is 16, तो 16 आएगा आपके पास में। Now what is the equation of the circle circumscribing this triangle? तो इसके में आप क्या है, एक तरीका तो ये है कि भी आपके पास में तीनों पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स पता है, सो ऑप्शन में पुट करके देख लो तो that will be the very fast, वो एक बहुत जल्दी से हो जाएगा। वो तीनों पॉइंट कौन से सर्कल को सेटिस्फाई करता है, थर्ड ऑप्शन को करता है कि फोर्थ को सेटिस्फाई करता है, नहीं तो otherwise you can find out the assume the equation of circle in general form and pass that circle in through these points and find the values of GFC. Okay, so अगर आपने देखते हैं चेक करते हैं तो ये तीनों पॉइंट में से देखो, तीनों पॉइंट देखो कौन से सर्कल को सेटिस्फाई, अगर 6 8 देखो इस सर्कल में रखते हैं तो यहाँ पे कितना आता है, so this is 100, here 216, here we have तो 1 2 8, तो इधर आपके पास में 216 1 2 8, सो ये आपके पास में fourth option will get satisfied, fourth option आपका सेटिस्फाई हो जाएगा। तो यहां से आंसर क्या क्या बने इसमें देखो, so first option and area of the triangle PQR is second option and we have fourth option is also correct. तो नेक्स्ट वन देखें, If A and B are two events of an experiment such that the PA is equal to 1 upon 4, P A upon B is equal to 1 upon 3. Okay, so and P B upon A is equal to 1 upon 2, then which of the following are incorrect? तो अपने को ये बताना है भी कौन से इनकरेक्ट है। तो देखो आपके पास में यहाँ से पहले P B upon A is equal to 1 upon 2, from here you can find out the, आपके पास से P A intersection B मिलेगा, P B मिलेगा यहाँ से, P B या देखो P A is you are given, तो इसको और इसको यूज करेंगे तो you will get here P A intersection B. तो देखो so P B upon A, so that will be P A intersection B upon P A. So simply put here this is 1 upon 2. Okay, so P A intersection B, so P A is equal to we have 1 upon 4. So P A intersection B we have 1 upon 8. किसके इक्वल आ रहा है? 1 upon 8 के इक्वल आ रहा है। सो ये तो करेक्ट हो गया आपके पास में। So this is not correct, तो एक तो ऑप्शन ये हो गया, very simple. So you have to find out the, अब पहले ये चेक करना है, तो उसके लिए फिर आपके पास से पी ए पता है, पी बी निकाल लो। So what is the P B? P B कैसे फाइंड आउट करोगे? So from here you will have so P A upon B, so P A intersection B upon P B, यहां से, यहां से पी बी आएगा। So this is 1 upon 3 and P A intersection B and P B we have to find out, ये हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। ये किसके इक्वल आ गया आपके पास में? This is 1 by eight, 1 by eight, okay, and this we have P B. So P B we have equal to here 3 by eight, so 3 by eight के इक्वल आ रहा है कौन? P B. तो अब अपने को देख लेते हैं पी इंटरसेक्शन बी है 1 upon eight and P A into P B देखो कितना आता है। So P A into P B, P A into P B, so what is the P A? So we have 1 upon 4 and what is P B? 3 by 8. So this we have 3 upon 32. PA into PB 30, मतलब 3 upon 32, which is not equal to P A intersection B. So it means these two events A and B are not mutually independent events. Okay. So इसमें क्वेश्चन में कह रहा है कि these are mutually independent events. So this is not correct. This is incorrect. Okay. तो नेक्स्ट वन देखो, इसको और चेक कर लेते हैं हमने। तो देखो इसमें कैसे होगा।
So P A bar upon B. So this you can write on P A bar intersection B upon we have PB. So this will be equal to PB minus P A intersection B upon PB. Okay, तो इसको देखो अपने सिंप्लीफाई करते हैं। देखो इसको क्या लिखेंगे, वन माइनस, तो P intersection B है, जस्ट कितना निकाला था, वन अपॉन एट निकाला था। Okay, one upon eight, and PB we have this is three by eight, so this we have eight eight cancel हो गया, so two by three, so two by three आ रहा है, तो this option is correct. So which of the these three, मतलब these four events are incorrect, so we have the second and fourth are incorrect. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन में ट्रायंगल एबीसी क्या right angle triangle at A, the point P and Q are on side BC such that the BP PQ is equal to QC and length of the LA, मतलब AP is given to you 3 and length of AQ is 4. So we have length, you have to find out the length of BC. तो देखो आप इसको दो तरीके से कर सकते हो, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से भी कर सकते हो, वेक्टर से कर लेते हैं, तो वेक्टर से भी कर सकते हो। तो देखो मैं इसको वेक्टर से करके बता रहा हूँ। देखो ऐसे, A is here, this is B and this is C. You can take either B here और C इधर, ठीक है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपके पास में। तो उसमें P पॉइंट इधर है और इसमें आपके पास में Q पॉइंट इधर है। Okay, BP is equal to PQ is equal to QC. अगर आप B इधर लोगे तो आपके पास में P इधर आ जाएगा, Q इधर आ जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसमें। तो इसका पोजीशन वेक्टर अपने B वेक्टर लेट कर लेते हैं, इसको ओरिजिन ऑफ रेफरेंस लेट कर लेंगे, इसका C वेक्टर हो गया, ठीक है। तो अब अपने को देखो P divides this BC in ratio one is to two. So what is the AP vector? AP vector आपके पास में क्या आ रहा है? AP vector we have 1 into C vector and 2 into 1 into C vector into 2 into B vector upon we have 3. So this we have 3 AP vector C vector plus 2B vector. Okay, इस तरीके से आ जाएगा। तो similarly what is the AQ vector? AQ vector will be here, AQ vector. अब Q पॉइंट किस रेशियो में डिवाइड करेगा? टू इज टू वन में डिवाइड करेगा, टू इज टू वन में। सो यहां से क्या आएगा, two C vector, two C vector plus B vector, इस फॉर्म में आएगा, two C vector plus B vector upon three. So this we have three A Q vector, so two C vector plus B vector.
इस फॉर्म में रहेगा। अब अपने को पता है these are perpendicular to each other, B vector dot C vector भी है इक्वल टू 90 डिग्री, ये 90 डिग्री रहेगा। तो अब अपने इनका दोनों का स्क्वेयरिंग एडिंग करें, squaring adding. So we have here 9 AP square plus A Q square, इस तरीके से आएगा। So on right hand side you will have, यहां से देखो आपके पास में क्या आएगा, four B square plus B square, five B square. So ये here four C square, इसमें अगर अपने ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाओगे तो B vector dot C vector that will be equal to zero. तो ये राइट हैंड साइड पे आपके पास में क्या आएगा, five B square plus C square, इस फॉर्म में आएगा। Okay, so put the values of A P and A Q. So these are the, we have 4 and 3, this is 25 into 9. Okay, so we have upon 5, ये 5 आएगा b square plus c square. तो b square plus c square is nothing, this is BC square, वो आपके पास में। So BC square भी है equal to 45. So BC is equal to under 45. So length of side BC that will be equal to 45. So this option is correct here. So this is single choice question हो गया। Okay, next question देखें। अब नेक्स्ट पार्ट है आपका इंटीजर टाइप। ओके, तो इसमें देखो पार्ट थर्ड है, इसमें सेक्शन सी है। So we have this is integer type question. तो let the maximum value of this expression for x is greater than 1 is p upon q, where p and q are relatively prime positive integers. So, so find the value of p plus q. तो आपके पास में ये क्वेश्चन देखो थोड़ा सा हटकर है, इसमें ऐसा लगता है कि मैक्सिमम मिनिमम से करेंगे, अगर डिफरेंशिएशन से करोगे तो दिस बिकम्स वेरी लेंथी। हम इसमें ए एम जी एम का कॉन्सेप्ट लगाएंगे, तो देखो कैसे, तो y is equal to be है x raised to four minus x square, इसमें गिवन है x is greater than 1, it means x is positive, तो x raised power 6 plus two x cube minus 1. So dividing numerator and denominator by x cube, so we have here x minus 1 by x, तो इधर आपके पास में x cube plus 2 minus 1 upon x cube इस फॉर्म में आएगा। ओके, इसके फैक्टर करेंगे आपके पास में, देखो x minus 1 upon x upon में x minus 1 upon x whole cube, a cube minus b cube, a minus b whole cube plus three a b a minus b वो रहेगा। सो ए बी क्या आएगा आपके पास में यहाँ पे 3, here we have x minus 1 upon x and plus 2। Okay, इस फॉर्म में रह गया। अब देखो आपके पास में इसको क्या है, x minus इसको डिनोमिनेटर में ले आते हैं नीचे इसके। ओके, तो देखो So y is equal to we have, y is equal to we have 1 upon, this will be x minus 1 upon x whole square, इस फॉर्म में आएगा। So plus 2 upon x minus 1 upon x plus 3, ये फॉर्म हो गया। अब इसको, इस एक्सप्रेशन को अपने सेपरेटली ले लेते हैं। X is you know the greater than what 1, so this is positive quantity, this is also positive quantity. तो देखो किस तरीके से इसको x minus 1 upon x whole square, so this we can write on 1 upon x minus 1 upon x, इस एक्सप्रेशन को ऐसे लिखा 1 upon x minus 1 upon x। इनका मैं am लूंगा, इसका am of these three quantities, इसको स्प्लिट अप करके लिखा, इस एक्सप्रेशन को अलग से ले लिया। So am of these three quantities will be greater than equal to their geometric mean, इनका ज्योमेट्रिक मीन। तो अंदर जब आप इसका क्या करोगे, प्रोडक्ट होगा, तो दैट विल बी 1। देखो 1 minus x, 1 minus 1 upon x whole square into 1 upon x minus 1 upon x into 1 upon x minus 1, 1 upon x minus 1 upon x, this will be 1। Okay, तो देखो तो इसकी वैल्यू आपके पास में क्या आई, x minus 1 upon x whole square upon मतलब plus 2 upon x minus 1 upon x, this will be greater than equal to 3। Okay, if you add 3, यहाँ पे प्लस 3 और है, इसमें 3 ऐड करोगे, so we have this is 2 upon x minus 1 upon 3 plus 3, this is greater than equal to 6. If you take the reciprocal, this is positive quantity. If you take the reciprocal of this, this that you will have x minus 1 upon x, that will give the, in this way, बोलो इस तरीके से आएगा बेटा, इस तरीके से रहेगा। तो this will be less than equal to 1 upon 6. Okay, so now what is the its maximum value, that is y is less than equal to, we have 1 upon 6. So maximum value of y, that is 1 upon 6, that is equal to p upon q. Okay, तो इसमें क्वेश्चन में दे रखा था आपको p upon q, where p and q are relatively prime, so their HCF is 1. Okay, so we have to tell what is the p plus q. P plus q equal to we have 7. So answer to this question we have 7. Okay, तो देखें नेक्स्ट क्वेश्चन।
The sum of all the solution of this equation 3 cot square theta plus 10 cot theta plus 3 equal to 0 in this interval 0 to pi is k pi, then what is the value of k? K की वैल्यू बतानी है अपने को। देखो इसमें इसके फैक्टर देखें, 3 cot square theta plus 10 cot theta plus 3 is equal to 0। इसके फैक्टर करोगे तो आपके पास में क्या आएगा, cot theta की value, value of cot theta भी है 3 minus three and minus one upon three, ये आएगा। ओके, अगर मैं 3 को क्या लेट कर लेता हूं, यहाँ पे 3 को मैं कॉट अल्फा लेट कर लेता हूँ। सो, अगर मैं cot theta is equal to here we have minus cot alpha let कर लिया हमने। So you know, so cot theta will be here cot pi minus alpha and this is cot 2 pi minus alpha, ऐसा आएगा। So here we are possible values of theta in this case pi minus alpha and 2 pi minus alpha. Okay, so here cot theta we have minus 1 upon 3. So what is the 3? 3 equal to we have cot alpha. This will be cot, cot theta will be equal to minus tan alpha. Okay, तो tan alpha को किसमें चेंज करेंगे, cot में। So you have to find out the angle in interval, उनका सम फाइंड आउट करना है lying in between 0 to 2 pi. So here we have this will be cot pi by 2 plus alpha, और you can write down cot 3 pi by 2 plus alpha, ऐसा आएगा। सो इस केस में आपको क्या मिल गया angle theta is equal to pi by 2 plus alpha and 3 pi by 2 plus alpha. So what is the sum of all these angles? So sum कितना आएगा आपके पास में, 3 पाई, ये अल्फा से अल्फा कैंसिल हो जाएंगे तो यहां से 2 पाई मिलेगा। सो सम क्या हुआ आपके पास में 5 pi. So what is the k? K is 5. Okay, so answer to this question we have 5. Next question देखें। So let fx be a differentiable function and modulus of f dash x is less than equal to 2. What has been the slope of the function fx is lying in between minus 2 and 2 for all the real x, सभी real values के लिए। If f1 is equal to 2 and f4 is equal to 8, then value of f2 you have to find out. तो देखो फंक्शन क्या कह रहा है, डिफरेंशिएबल फंक्शन कह रहा है। ओके, तो then first we apply the LMVT between 4 and 1। ठीक है, there will be some point lying in interval 1 to 4। So अपने लेट कर लेते हैं, जैसे देखो लेट इसमें क्या है, x belongs to here 1 to 4। So function is differentiable, so by LMVT, LMVT, so we have f dash x equal to what, f4 minus f1 upon 4 minus 1, this is 6 upon 3, this is 2. So we have found here f dash x is equal to 2. Okay, तो कंक्लूजन ये निकला कि फंक्शन का आप डिफरेंशिएशन करते हो, you will get the slope of any tangent to that function is always 2. ठीक है, तो आपके पास में वो कर्व पे, मतलब उस पे कर्व पे आपके पास में कोई भी टेंजेंट लेते हैं तो स्लोप उसका कितना आ रहा है, we have f dash x is equal to 2. So if you apply the now further LMVT between 1 and 2, so 2 is also lying in between 1 and 4. Okay, LMVT will hold there because function fx is differentiable function. So we have further x belongs to what in this interval, so f dash x is equal to we have f2 minus f1, ऐसा आएगा, इसमें लगाएंगे upon 2 minus 1. So f dash x, you know this is 2 2, and we have f2, you have to find out f1 is we have 2. Okay, so we have f2 is equal to 4. So answer to this question we have 4, f2 is equal to 4. Okay, next देखें, let y is equal to fx be a curve which satisfy the differential equation. वो इस differential equation को satisfy करता है, and f0 is equal to 0. If the area enclosed by the curve, area enclosed by the curve x-axis, y-axis and a line x is equal to c, line x is equal to c है, so where C F C is the point of inflection on the curve. तो first you have to find out the equation of the curve. तो एक कर्व की इक्वेशन निकालेंगे by using this differential equation, इस डिफरेंशियल इक्वेशन को यूज करेंगे। तो देखो इसमें e raised power x dy plus x minus 1 into dx is equal to 0, ऐसा आ गया। तो आपके पास में देखो dy, this you can write on, किस फॉर्म में लिखेंगे, देखो उधर लेके जाएंगे तो 1 माइनस एक्स हो जाएगा and into e raised power minus x dx। इसको अपने इंटीग्रेट करेंगे, we will integrate it. इसको इंटीग्रेट किया हमने, so this we have 1 minus x and e raised power minus x dx। इसका जब इंटीग्रेशन करोगे तो आपके पास है minus e raised power minus x, इसका ये प्रोडक्ट आएगा आपके पास में। तो देखो प्लस का x e raised power minus x and minus e raised power plus का हो जाएगा ये, ओके, क्योंकि बाहर माइनस साइन है। तो इधर आपके पास में प्लस सी, तो यहां से जैसे देखो इसका इंटीग्रेशन करोगे तो e minus e raise power minus x minus x e raise power minus x, उसका अंदर वाले का आएगा minus x e raise power minus x, फिर उसका प्लस हो जाएगा, फिर माइनस आएगा तो वो प्लस का हो जाएगा, तो ये कैंसिल होगा आपके पास में। So here we have y is equal to x e raise power minus x plus c, इस फॉर्म में आ गया। Now you are given y zero is equal to zero, ये आपको c की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए कंडीशन दिया। तो यहां से मैं देखो अब इसमें वैल्यू डालूंगा तो c is equal to zero, c we have zero, so what we have function x e raise power minus x. अब इसका हम point of inflection find out करते हैं। पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन के लिए you have to differentiate it twice and put equal to zero, तो इक्वल टू जीरो रखना है फिर। तो देखो d y upon d x, so we have minus x e raise power minus x plus e raise power minus x, इस फॉर्म में आ गया। अगेन डिफरेंशिएट, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, minus e raise power minus x, okay, इसका क्या बनेगा, x e raise power minus x and here we have minus e raise power x. So इसको अगर अपने माइनस देखो e raise power minus x into में x माइनस टू ये आएगा। So put this equal to zero for point of inflection. Okay, so we have x is equal to two, x is equal to two is the point of inflection. अब इसमें देखो अगर अपने पास में देखो अगर x tends to infinity होता है ना, this approaches to what, यहाँ पे ये this tends to zero, ये आपके पास में जीरो की तरफ टेंड करेगा। अगर अपने इसका डिफरेंशिएशन देखा तो देखो वन माइनस एक्स आ रहा है, तो वन माइनस एक्स का मतलब, इसका मतलब क्या है आपके पास में, अगर इसको थोड़ा सा ऑब्जर्व करें तो यहाँ पे वन आ रहा है, ठीक है। फर्स्ट डिफरेंशिएशन की, इसकी फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशिएशन की बात करते हैं, e raise power minus x one minus x, इधर आपके पास में क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, इस तरफ नेगेटिव, इधर पॉजिटिव मिल रहा है, ओके। तो आपके पास में ग्राफ कैसा रहेगा इसका, यूं रहेगा ये ऐसे। अब दो पे जाके देखो इसका क्या कंकेविटी चेंज होगी ऐसे, यहाँ पे ये x is equal to two आएगा, this is the point of inflection, इस तरीके से रहेगा, ओके। तो देखो इसमें, तो देखो x is equal to two के around, x is equal to two के अराउंड अगर अपने देखें, when x is क्या है, ग्रेटर देन टू आ रहा है, तो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव का साइन आपके पास में क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, तो पॉजिटिव आ रहा है तो इस टाइप का इनकर, when x क्या लेस देन टू है तो आपके पास में sign of second order derivative भी है negative, so concavity in downward direction. तो इस टाइप का ग्राफ हो गया आपके पास में। You have to find out this area, this is x is equal to two.
तो देखो अब इसको इंटीग्रेट करना है, you have to integrate between x is equal to 0 to 2। तो देखो किस तरीके से एरिया आएगा अब इसका। So we have required area. So curve का इक्वेशन क्या है, x e raised power minus x, okay, and यही निकालना अपने को, 0 से 2 तक निकालना है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। So what are its integration, so minus x e raise power minus x, वहां पे आपके पास में प्लस का आएगा फिर माइनस का आएगा, minus e raise power minus x, तो limit varying from 0 to 2, इस तरीके से आ रहा है। तो इसको देखो सिंप्लीफाई किया, जब माइनस बाहर निकाला तो आपने क्या है, तो पहले अपने 2 को रखा e raise power minus x, ये 2 आएगा, इधर आपके पास में फिर प्लस, ये माइनस टू, जब 0 की इसमें लिमिट लगाएंगे यहाँ पे 0, so this will be 0, तो ये 1 हो जाएगा, इस फॉर्म में आ रहा है। So we have here, we have area enclosed by x axis, y axis and this point x is equal to 2, where at point x is equal to this is a point of inflection, ऐसा है। तो ये एरिया आपके पास में क्या आ रहा है, 3 upon e square. Okay, so we are area of this shaded region is given by 1 minus 3 upon e square. So you have to compare with this. So what is P? P is 3 and what is Q? 2. So we have to find out P plus Q. P plus Q is nothing, this is 5. So answer to this question we have 5. तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब the circle which touches both the axis and the line 4x plus 3y is equal to 12. So and lies in the first quadrant, sum of all the possible radius of this such circle. तो आपके पास में ये एक लाइन है, इसका ग्राफ कैसा रहेगा आपके पास में, इस टाइप का रहेगा। ओके, इस क्वेश्चन में बेटा आपके पास में देखो इसके लाइन के इंटरसेप्ट क्या है, this point is we have 4, 0। Okay, so this is 0, 3। तो एक तो क्या आएगा, circle which touches the this line and both the coordinate axis that will lie inside the triangle. एक सर्कल आपके पास में ये आएगा, ये वाला, ओके, ये, ये वाला सर्कल होगा। इन दोनों के रेडियस का अपने को सम फाइंड आउट करना है। तो एक तरीका तो ये है कि आपके पास में देखो इस पॉइंट, इस सर्कल के आपके पास में एक सेंटर के कोऑर्डिनेट निकाल लो by using the coordinates of in centre, a x one plus b x two plus c x three upon a plus b plus c. So side you know this is 4 and this is, this is 3 and this is 5. So you can find out the coordinates of incenter So b a y one plus b y two plus c y three upon a plus b plus c, इस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं। सो, इसका रेडियस अपने पास में आ जाएगा। तो एक सिंपल क्या है, सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल से देखो s is equal to मतलब radius of in circle that will be here we have delta upon s, r is equal to delta upon s, and what is the radius of the this circle opposite to the this vertex, that is here we have this, suppose this is A, this is B, this is C. इसका जो रेडियस आएगा देखो in radius, in radius will be that will be delta upon s. Okay, and what is the x radius opposite to this vertex, so that will be here we have delta upon s minus a. Okay, इस तरीके से फाइंड आउट करेंगे। What is s? S we have 6 here, the half of the perimeter of this triangle. What is the area? Area we have here 6. So what is R? R we have 6 upon 6, that is 1, and R1 here we have area is 6, and what is A opposite to this vertex A side A 5, so this is 6 5, and what is the R1? This is 6. So what is the sum of the possible radius of the circles which are touching this line and both the coordinate axes? So you will have the two circles will be there. So what will the sum? Here we have R plus R1, that is 7. Okay, so next question देखें। देखो this function fx is equal to what? Modulus of x whole raised per p minus 2 sin 1 upon x plus x tan x whole raised per q minus 3 is differentiable at x is equal to 0, then minimum value of greatest integer, greatest integer of what? P plus q. ठीक है, किसके इक्वल आपके पास में ये पूछा है। तो देखो आपको पता फंक्शन अगर डिफरेंशिएबल है तो then left hand derivative and right hand derivative at that point must be equal to 0। So देखो अपने पास में लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव क्या आएगा इसका, L S D, so that will be f dash 0 minus at this point. तो फंक्शन डिफरेंशिएबल है, left hand derivative and right hand derivative must be equal. तो limit h tends to 0, so we have f zero minus h and minus f zero upon minus h, ये रहेगा। अब इसमें जब आप कंडीशन लगाते हो तो देखो आपके पास में क्या आ रहा है, limit h tends to 0, so we have modulus of minus h upon what, p minus 2, इस फॉर्म में आएगा। So this is sine of minus 1 upon h. So here you will have value of function at x is equal to 0, that is 0. अब इसमें ये फंक्शन और लिखा जाएगा अभी minus h and tan of minus h whole raised power q minus 3, okay, upon में माइनस एच।
ये देखो माइनस एच इसकी पावर में चला जाएगा, यहाँ पे आपके पास में limit h tends to zero, so we have minus h whole h power क्या आएगा आपके पास में, सो पी माइनस थ्री, ठीक है। तो आप इसमें से माइनस कॉमन भी ले लो, अगर इसको मैं इस फॉर्म में लिख दिया तो here we have sine minus या माइनस कैंसिल कर दो आप, ठीक है। तो sine one upon h, here we have this minus h will get cancel, so tan h whole h power what, q minus three, okay. तो अब देखो आपके पास में you know इसकी वैल्यू देखो आपके पास में ये this, if you apply the limit to this sine one upon h, this will be the number, oscillating number lying in between minus one and one, okay. तो ये इसको अपने डिफाइन नहीं कर सकते, this is not a definite quantity. तो इसको in order to make this as a definite quantity, so you must have here, if you apply the limit here this will be zero. तो ये जीरो के इक्वल तभी होगा जब आपके पास में ये वाला जो क्वांटिटी है p माइनस थ्री आपके पास में क्या नहीं होना चाहिए, ये जीरो नहीं होना चाहिए। This must be positive, positive होना चाहिए, must be greater than equal to one होना चाहिए। अगर ये नेगेटिव हो गया सपोज करो तो ये वन अपॉन एच क्या नीचे चला जाएगा, so this whole quantity will be undefined. तो उसमें आपके पास में इसका लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। तो उसको एग्जिस्ट कराने के लिए आपके पास में ये जीरो भी नहीं होना चाहिए। अगर ये जीरो हो गया तो ये आपको पता है this will a oscillating number lying in between minus one and one, वो भी डिफाइंड नहीं होगा, ये आपके पास में जीरो रहेगा। अब इधर ये भी आपके पास में पॉजिटिव रहना चाहिए q माइनस थ्री। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर q माइनस थ्री अगर ये जीरो कर देते हैं तो चलो ठीक है ये वन आ जाएगा, ठीक है। पर अगर ये नेगेटिव हो जाए तो नेगेटिव हो जाए तो ये अपॉन में चला जाएगा, फिर ये क्वांटिटी अनडिफाइंड हो जाएगी। So this q minus three must be greater than equal to zero and this p minus three must be greater than equal to one, ये ग्रेटर देन इक्वल टू वन होना चाहिए क्योंकि इसको आपको न्यूमरेटर में एग्जिस्ट कराना है। So this must exist in the numerator as its power must be greater than zero. ये पावर क्या होनी चाहिए? पॉजिटिव होनी चाहिए। तो ये पॉजिटिव तब रहेगा आपके पास में, दिस मस्ट बी क्या है, और साथ में आपके पास में ये नेगेटिव नहीं होना चाहिए। तो p minus three must be greater than equal to one, तो आपके पास में ग्रेटर देन इक्वल टू क्या रहेगा, वन रहेगा। तो देखो अब इसमें p माइनस थ्री ये जीरो नहीं होना चाहिए। अगर आपके पास में ये जीरो हो गया तो फिर उस कंडीशन में ये गलत हो जाएगा। ओके, तो ये आपके पास में this must be greater than equal to zero, greater than zero, sorry this must be greater than zero.
ओके, यहाँ पे आपके पास में कुछ को, मतलब पॉजिटिव क्वांटिटी आनी चाहिए, दिस मस्ट एग्जिस्ट देयर, ये एग्जिस्ट करना चाहिए। तो इधर p is greater than 3, okay, so this you can have p must have here 3.14, ऐसा आ जाए 3.14, आपके पास में 3.14 रखोगे, दिस मस्ट एग्जिस्ट देयर, ये एग्जिस्ट करेगा। इधर q माइनस थ्री क्या होना चाहिए, q minus three, q minus three must be greater than equal to 0, ये आपके पास में ग्रेटर देन इक्वल टू 0 रहेगा। ओके, तो इसको आप चेक भी कर सकते हो, जैसे मैं 3.1 रखता हूं तो यहाँ पे आपके पास में 0.1 आएगा, तो ये एग्जिस्ट करेगा, नीचे तो नहीं जाएगा। तो आपके पास में इसमें जब लिमिट लगाओगे दिस विल बी 0। ये आपके पास में q माइनस थ्री, q क्या है, या तो 3 आए या 3 से बड़ी रखी जाए, क्योंकि इसको आप नेगेटिव नहीं बना सकते, इसको नेगेटिव बनाएंगे तो ये अपॉन में चला जाएगा। सो यहाँ पे आपके पास में q, p will be here 3 point something and p is greater than equal to 3। तो आपको मिनिमम वैल्यू पूछी है, what are its minimum value. So here we have, so p plus q, okay, minimum के लिए आपके पास में this must be 3.1, this is equal to 3। So here we have this will be 3.1 plus 3, so this will be 6। Okay, so minimum value of this we have p plus q is मतलब greatest integer of what p plus q is 6. So answer to this question we have 6. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। So number of terms in this expansion with integral powers of x, आपको ऐसे how many number of terms are there which are having the integral power of x, तो अपने लेट कर लेते हैं, let T R plus 1 term contain the integral power of x. Okay, so that will be equal to 40 C R and x raised power 1 upon 3 whole raised power 40 minus r, इस तरीके से आएगा, and x raised power 2 upon 5, okay, this will be r। तो यहां से आपके पास में 40 C R and we have x raised power, इसको अगर अपने सिंप्लीफाई करते हैं तो आपके पास में इधर 5 आएगा, उधर क्या आएगा 6r आएगा, तो this is 200 plus r upon 15, इस फॉर्म में आ रहा है। ओके, तो ये 200 plus r must be the multiple of 15, but r varies from, r कहां से कहां तक वेरी करेगा, 0 से लेकर 40 तक वेरी करेगा। तो आप यहाँ पे देखो r की वैल्यू क्या रखें कि that must be, this quantity must be divisible by 15। तो आपको पता है अगर 15 को 16 से मतलब 15 को 14 से मल्टीप्लाई करते हो तो you will get here 210। Okay, तो यहाँ पे आर की वैल्यू अगर मैं 10 रखता हूँ, 10 and 25 and 40, so the for these three values of r you will get the powers of x will be as a integers. तो integers के फॉर्म में आएगी, integral power of x आएगी। So how many number of terms are there which are having the integral power of x? There are 3. So answer to this question we have 3. Okay. तो next question, अब इसमें देखो ये वेक्टर का क्वेश्चन है। Modulus of a vector is equal to 2, modulus of b vector is equal to 1 and modulus of c vector is equal to 3, such that the angle between a vector and b vector we have pi by 3 and angle between b vector and c vector pi by 4, and vector A and vector C are perpendicular to each other. So you have to, you have the value of this is under root alpha minus 6 root beta. So what is the value of alpha upon beta, where beta is a prime number and alpha is a any natural number. Okay, तो देखो अब आपके पास में कैसा आएगा। So modulus of a vector minus 2b vector plus c vector, square करो इसका, स्क्वायर स्क्वायरिंग करेंगे। सो we have इसका स्क्वायरिंग करेंगे तो क्या आएगा आपके पास में, a square plus four b square plus c square. So this we have minus four a b. Okay, so this is minus four b c and we have a vector is perpendicular to c vector. तो अगर अपने two a vector dot c vector लिखेंगे, this will be 0. So put the values of magnitude of a vector, that is 1 4, sorry यहाँ पे 2 आएगा 4, and magnitude of b, so that is 4 again, and c we have 9, and this will be 4 a vector dot b vector. So angle between a vector and b vector is pi by 3. So we have 4 into, so magnitude of vector A 2 and magnitude of vector B we have 1 into 1 upon 2 minus 4. What is the angle between B vector and C vector? So magnitude of vector B is 1 and magnitude of vectors, so that we have 3. So this will be 1 upon root 2. So modulus of B vector, modulus of C vector cos 45 degree, वो वाला फार्मूला लगाएंगे। अब इसमें सिंप्लीफाई करो, इसमें देखो आपके पास में क्या आ रहा है, this we have 17 minus 4 that is 13, and this we have so 6 root 2, so 6 root 2. So what will be we have, so magnitude of this vector that is equal to किसके इक्वल आ रहा है आपके पास में, 13 minus 6 root 2, 13 minus 6 root 2 आ रहा है। ओके, तो अब आपके पास में So this will be alpha is equal to 13 and beta we have equal to 2. Beta किसके इक्वल आ रहा है आपके पास में? 2 के। So what is the alpha upon beta? So that is 13 upon 2, that is 6.5. So 50. तो इसमें ये आपके पास में इसका आंसर रहेगा। तो that will be in decimal form. तो ओके, 6.50. नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। So complex number z1 and z2 satisfy the this equation z plus z bar is equal to 2 modulus of z minus 1 and argument of z1 minus z2 is equal to pi by 4. So then value of imaginary part of z1 plus z2, इसकी आपको वैल्यू बतानी है। तो देखो आपके पास में क्या है, लेट कर लेते हैं, let z is equal to x plus iota y. So put the value of here, so we have z plus z bar and 2 modulus of z minus 1. This will be here 2x and 2, this will be x minus 1 plus iota y. इसका मॉडुलस है, so 2 से 2 कैंसिल होगा, so here we have x is equal to x minus 1 whole square plus y square. Okay, इस फॉर्म में आ रहा है। इसका स्क्वेयरिंग करेंगे, so you will get here y square is equal to 2x minus 1, इस फॉर्म में हो गया। ओके, अब अपने पास में देखो यहाँ पे दो कॉम्प्लेक्स नंबर है which are satisfying it, इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, तो अपने लेट कर लेते हैं, let z1 is equal to z1 is equal to x1 plus iota y1 and z2 we have equal to x2 plus iota y2। वो इसको सेटिस्फाई करेंगे इस कर्व को, तो आपके पास में देखो क्या आ रहा है यहाँ पे, y1 square 2x1 minus 1 and y2 square 2x2 minus 1. So taking the difference, इसका डिफरेंस लेंगे तो we have here y1 minus y2 and y1 plus y2, ठीक है, ये आ रहा है is equal to 2x1 minus x2, इस फॉर्म में आ रहा है। Okay, so we are taking the difference of these two. अब अपने पास में देखो यहां पर क्या आएगा, y1 minus y2 upon x1 minus x2, so into में यहाँ पे y1 plus y2 is equal to 2. Okay, so what is this? This is the argument of z1 minus z2. अगर z1 minus z2 देखो अगर अपने देखते हैं तो क्या आता है आपके पास में z1 minus z2. So this is x1 minus x2 plus iota y1 minus y2. So argument of Z one minus Z two इस फॉर्म में आएगा, इज इक्वल टू किसके बराबर दे रखा है, पाई बाई फोर के, ये गिवन है। So this you can write on here, किस फॉर्म में लिखोगे, tan inverse, tan inverse y one minus y two upon x one minus x two, imaginary part upon real part, that is equal to pi by four, pi by four के इक्वल आ गया। So this we have y one minus y two upon x one minus x two, so equal to what, one, one के इक्वल आ गया। तो ये वन के इक्वल लिखा तो y one plus y two, तो this we have equal to two, तो दो के इक्वल आ गया। So what is the imaginary part of z one plus z two, that we have equal to two. So answer to this question we have equal to two. Okay, तो ये आपके पास में बेटा आपके DCM के फुल सिलेबस का एडवांस लेवल का मैथ्स का सॉल्यूशन था। Okay, thank you.